इस बार क्रिश फोर में क्या क्या चेंजिस देखने को मिलेंगे क्या फाइनली कोई मिल गया के बाद क्रिश फोर से होने जा रही है जादू की वापसी नमस्कार दोस्तों मैं गरिमा सिंग आपका दिल से स्वागत है हमारे चैनल बॉलिगराद स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में सबसे पहले तो राकेश रौशन जी से हमारा एक सवाल है कि जादू कहा है 2003 में इस फ्रेंचाइजी की शुरुआत हुई थी जब हमें जादू देखने को मेरा एक दूर गरह से जीवधाती पर आता है जो नीले रंका है जिसका नाम सब जादू रखते हैं वो शरीर में बड़े लेकिन उम्र में छोटे रोहित को असीन शक्तिया देता है जिसके बाद वो गजब कर डांस करने लगता है उसकी मसल्स बन जाती है गजब की फाइट करता है जिसके बाद बड़ी ही बेदर्दी से उस एलियन को वापस उसके ग्रह बेच बेच दिया जाता है जिसके बाद एक पार भी नहीं बुलाए गया हालां कि जब 2006 में इसका सीक्वल आया तो रोही तकने पापा के पुराने कम्प्यूटर के थो उससे संपर करने की कोशिश करता है और दूर आसमान में कहीं जादू का इस पेश शिप भी नज़र आता है लेकिन उसके बाद इसका थर्ड पार्ट भी आया लेकिन उसमें भी जादू का कोई अता पता नहीं था तो फाइनली इसका फूर्थ पार्ट आ रहा है फूर्थ नहीं फूर्थ और फिर दोनों साथ में लेकर आ रहे हैं राकेश रोशन तो एक लीस इस बार तो जादू की वापसी होनी चाले इस बाद से ना आप इंकार कर सकते हैं और नाहीं राकेश रोशन कि कोई मिल गया है जब फिल्म आई थी जितना इम्कोर्टं लोल घितिक रोशन का था उतना ही इम्कोर्टं लोल था जादू का क्योंकि जादू के आने से पहले, हालांकि रितिक रॉशन की बहती एक्टिंग ने सबको बादे रखा था, काफी कॉमेडी भी थी फिल्म में, लेकिन जादू के आने के बादे तो फिल्म में मसाला आता है, जब टुिस्ट आता है, तो इतने इंपोर्टेंट रोल को कोई कैस सब्सक्ता है, और जहां इस बार कहा भी जा रहा है कि फिल्म की कहानी में भी राकेश रोशन चेंजिस कर रहे हैं, क्योंकि इन दिनों जो कोरोना वाइरस की वज़े से पूरे विश्व भर में तहल का मचा हुआ है, और दुनिया नस्ठ होने तक की बात कह दी गई गई, त इस फिल्म की कहानी में चेंजिस कर रहे हैं, तो वो ये भी चेंजिस कर सकते हैं कि पूरी दुनिया खत्म होने वाली है, और जादू अपने ग्रह से आता है, और क्रिश के साथ मिलकर पूरी सृष्टी को बचाता है, ये आइडिय काफे एक्साइटिं रहेगा, या फिर ऐ वो फिल्मे भी काफी ब्लॉक्बस्टर हिट थी, या फिर कुछ ऐसा करें कि क्रिश का बेटा जैसा कि आपने क्रिश्ट्री में देखा कि उसके बेटे ने भी जन्म ले लिया है और उसमें भी शक्तिया है, तो क्यो ना बाप बेटे की जोड़ी मिलकर पुरी दुनिया को क्योंकि ऐसा कॉंसेट अच तक किसी फिल्म में भी नहीं लिया गया, हाला कि कार्टूनिस्ट फिल्म में ऐसा देखने को मिला है, जो हाल ही में रिनीस वी थी दे लॉयन किंग जिसमें शारुक खान ने भी वोईसोवर दिया था, तो इस सरह से आप बच्चों का ध्यान भी कि अपनी और काफी जादा खीच सकते हैं, क्योंकि बच्चे इन चीजों से काफी जादा एट्रेक्ट होते हैं, साथ ही साथ एक और भी शिकायत है कि प्लीज क्रिष की ड्रेस बदल दीजी, हमने कितने सारे सूपर हीरो देखे हैं, सबसे बुरी ड्रेस में क्रिष की लगत अब करिश को लड़ना होता है दौडना होता है भादना होता है कलाबाज यह KHAN एक लिचाती है नजाने कितनी बार उस लबादे से अपना करिश गिरता-त बचा होगा दूसरा इतनी गर्मिया पढ़ती है, मुंबली में वो अपनी पत्नी नानी प्रियंका के साथ और बच्चे के साथ रहता है तो उसे हुमिडिटी नहीं होगी, प्लीज यार उसकी ड्रेस बदल दीजिए इतने हमने Marvel के सूपर हीरो देके, कितने बहतरी ड्रेसे बनाए गई हैं सूपर हीरो की तो इस बार तो सूपर हीरो की ड्रेस में कुछ चेंजिस होने चाहिए और जैसा की ख्रिश्ट्री में बेटा भी जन दे चुका है तो ओवियस सी बात है दोनों बाब बेटे को दिखाया ही जाएगा तो कुछ अच्छी सी यूनीक सी ड्रेस इस बार राकेश रोशन ला सकते हैं और ये भी सभी जानते हैं कि जो भी सूपर हीरो वाली फिल्में बॉलिवुड में बनती हैं कहीं न तहीं हॉलिवुड से भी प्रेड़ न ली जाती हैं तो हमारा यही कहना है कि राकेश रोशन ये थोड़ा गंभीरता से सोचना कि इस पार आप किसकी कॉपी करने वाले हैं पहली फिल्म में आपने स्पीली बर्ड का आइडिया लिया तूसरी फिल्म में आपका विलन भविश्य में देखने वाली मशीन बना बैठा इसे भी दो-तीन से जादा हॉलिवुड फिल्मों में देखा जा चुका है तीसरी फिल्म में आपने कमाल ही कर दिया आप म्यूटेंट लिया है अब एक्समेन मुल्वरीन का कॉंसेट कहां फिट होता एक सोलो सूपर हीरो वाले काल में कोशिश करिए कि इसे बैटमेन सिरीज की फिल्मों जैसा बनाए जहां बहुत जादा वीजूल एफेक्ट की ज़रूबत नहीं बैटमेन सिरीज में क्रिस्टोफर नोलन ने फिल्में बनाए कुछ वैसा वैसा अगर वियसकों को नहीं बच्चों को ही टार्गेट करना है तो हल्क वाले मैनरिजम डाल दो खिश में आइरन मैन वाले वर लाइनर भी बहुत अच्छे लगेंगे अब चुकि शब्तियों के मामले में वो थोर्ज ऐसा है तो कुछ वहां से ले लेना बस म्यूटेंट मतलाना और कुछ भी करना वै दोस्तों ये जितना भी आइडिया जितनी भी बाते हमने आपको बताई क्या आप भी चीजों से सहमत है कितनी बातों से आप सहमत है और इसमें और क्या अच्छे चेंजिस किये जा सकते हैं स्टूरी को और इंट्रेस्टिंग बनाने के लिए आपके भी दिमाग में कुछ आयाज तो जरूर होंगे तीन-तीन फिल्में इसकी आप भी देख चुके हैं अब क्रिश 4 और क्रिश 5 में आप क्या नया देखने की एक्सपेक्टेशन कर रहे हैं क्रिश 4 में किस किरदार की 17 साल बाद होने जा रही है वापसी क्रिश 4 कब तक सिनेमा घरों में देखने को मिल सकती है कहां से आते हैं ये एलियन्स हमारे बीच क्या रहते हैं एलियंस कितने प्रकार के होते हैं ये एलियंस नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है गरीमा तोमर आपका दिल से स्वागत है हमारे चैनल बॉलिग्राद स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में रितिक रोशन के करियर की सबसे एहम फ्रेंचाइजी क्रिश की चोथी किस्त का इंतजार उनके फैंस को बेसबरी से है क्रिश फोर की तैयारियों को लेकर अकसर खबरे आती है जिन से पता चलता है कि निर्देशक राकेश रोशन अपने राइटर्स के साथ चोथी किस्त को दमदार बनाने में जुटे है इसी क्रम में अब एक ऐसे किरदार की वापसी की बात सामने आई है जिसकी वज़े से ये फ्रेंचाइजी शुरू हुई थी ये किरदार है जादू जी हाँ वही एलियन जिसकी शक्तियों ने मंदबुद्धी रोहित महरा को स्मार्ट, मेधावी और शक्तिशाली वग्यानिक में बदल दिया था राकेश रोशन क्रिश फोर में एलियन जादू को वापस लाने पर विचार कर रहे हैं इस आइडिया को लगभग लॉक कर दिया गया है कि 17 साल बाद फिल्म की आनी में जादू की वापसी होगी जादू एक एलियन है जो नीले रंका है और उसके पास सूपर पावर्स है इस फ्रेंचाइजी की पहली फिल्म कोई मिल गया में दिखाया गया था कि सयोग वश धर्ती से संपर्क होने के बाद एलियन यहां आता है बोला बाला रोहित उसे चिपा कर रखता है और धीरे धीरे एलियन रोहित को शक्तिया देता है अब अगर बात करें कि क्या एलियन्स हमारे बीच में ही रहते हैं तो आपको बता दें कि एलियन्स हमारे बीच अद्रश्य तोर पर मौजूद हैं उनकी नजर लगातार हम सभी पर हैं और भविश्य में वो समय भी आएगा जब ये एलियन्स मानवों से इंटरब्रेडिंग कर सकते हैं जिससे नई सूपर ह्यूमन प्रजाती सामने आएगी सुनने में ये बात आपको बेतुकी और बेसिर पैर की जरूर लग रही होगी लेकिन इसे कहने वाला ऑक्सफोर्ड का जाना माना विज्यानिक है इनफेक्ट उन्होंने अपनी नई किताब में ये दावा करके विज्यानिक जगत में तहल का मचाया हुआ है बलकि उनकी तो पूरी किताब ही इस बात पर आधारित है कि किस तरह एलियन्स प्रत्वी पर हम सब के बीच ही मौजूद है और आने वाले समय में जब क्लाइमेट चेंज और ग्लोबल वाब्मिंग से प्रत्वी के खत्म होने का संकट सामने आएगा तब एलियन्स के जरिये इंटर ब्रीडिंग से उत्पन प्रजाती इस दुनिया को बचाएगी और जिस शक्स ने ये किताब लिखी है उनका नाम है डॉक्टर यांग एच चेई डॉक्टर चेई ऑक्सफोर्ड और उससे परे वेग्यानिक जगत में जाना माना नाम है डॉक्टर यांग ऑक्सफोर्ड औरियन्टल इंस्टिटूट में प्रोफेसर है वो विग्यानिक लैक्चर्स के जरीए अपनी बात कहते रहते हैं पिछले कई सालों से वो ये बात कह रहे हैं लेकिन अब उन्होंने अपने दरश्टीकों को पुखता करने के लिए एक किताब ही लिखती जो काफी जादा चर्चा में है अपरिल 2018 में डॉक्टर चेई ने इस नहीं चाहते हैं कि प्रत्वी और इस पर मौजूद प्रजातियों का विद्वन्श हो लिहाज़ा यहां पर वो मानवों के साथ इंटर ब्रीडिंग से नई हाई ब्रीड प्रजातियां पैदा करेंगे ये प्रजातियां प्रत्वी पर रहेंगी हाला कि ये अद्रश्य हों से कई अधिक चालाग हैं वो जान बूच कर खुद को इंसानों से दूर रखना चाते हैं उन्हें शायद लगता है कि सच्चाई जानने के बाद इंसानों का उनके जीवन में दखल बढ़ जाएगा कुछ विग्यानिकों ने कहा कि जिस तरह प्रित्वी के वायू मंडल में ल दूसरे साल मैसेजिंग एक्स्टर टेरेस्ट्रियल इंटेलिजेंस की मीटिंग होती है जिसमें इस बारे में शोद कर रहे विग्यानिकों का जमावडा लगता है डॉक्टर चैई अपनी किताब में कहते हैं कि एलियंस जिस समय प्रत्वी पर पहुंचे हैं और हम सब के ब हाइब्रीड प्रोजेक्ट की शुरुआत करें किताब में ये तर्क भी दिया गया है कि अगर हम अभी क्लाइमेट चेंज पर काम करना शुरू करते हैं तो ना केवल खुद को बजा सकते हैं बलकि एलियंस को गलत भी साबित कर सकते हैं अब अगर बात करें कि एलियंस कितन सरीखे एलियन्स सबसे उपर होते हैं जो अपनी निचली रैंक को ओर्डर देते हैं उनका ये भी मानना है कि सभी एलियन्स हाइब्रीड प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं पिछले कई दशकों से प्रत्वी के वायु जिने कतई हलके में नहीं लिया जा सकता सबने इसके बारे में अलग-अलग तरीके से बताया कुछ ने इसे गूमता हुआ कुछ ने कहा कि उन्होंने कुछ सफेद चीज़ देखी है वग्यानी कब कहने लगे हैं कि अगले एक डेर दो दशकों में एलियन से प्रत्वी वासियों का या तो संपर्क हो पाएगा या उनसे मिलना संभव हो पाएगा इनसान बरसों से एलियन की तलाश कर रहा है कभी उसकी तलाश के लिए दुरबीन की मदद ली जाती है तो कभी अंतरिक्ष में दुर्बीन और यान भेज कर उसे तलाशा जाता रहा है बहुत दिनों से धर्ती से रेडियो तरंगे भी भेजी जा रही है In fact, NASA और दूसरी बड़ी स्पेस एजेंसियों का मानना है कि मंगल पर पहले जीवन था उनका ये भी कहना है कि हमारे इसी सौर मंडल से ही आते हैं एलियन्स NASA के ग्रह विज्ञान विभाग का कहना है कि सौर मंडल में चार जगहों पर संभावित जीवन हो सकता है उनका तैशुदा तरीके से मानना है कि मंगल पर पहले जरूर जीवन रहा होगा इसके अलावा तीन उपग्रहों टाइटन, यूरोपा और एंसेलडस पर जीवन की संभावना है तो क्या एलियन्स के साथ साथ इन सभी चीजों को भी इंकल्यूड करके फिल्म में दिखाया जाएगा क्यूंकि जब से महामारी शुरू हुई है तभी से क्रिश फोर की स्क्रिप्ट्स में काफी चेंजिस के जा रहे हैं जिसके साथ इस बार ये दिखाने का भी दावा किया गया था कि प्रित्वी किस तरह से खत्म होगी और एलियन्स और क्रिश पूरी पृत्वी को पूरी मानव प्रजाती को बजाएगा तो क्या यही सब फिल्म में दिखाया जाएगा अगर दिखाया जाएगा तो वाकरी एक्साइटिंग रहेगा और आपका क्या कहना है इस बारे में क्या आपको भी इन सबी बातों पर भरोसा है रिद्टिक रोशन के करियर की सबसे एहम फ्रंचाइजी क्रिश की चौति किस्त का इंतजार फैन बड़ी बेताबी से कर रहे हैं क्रिश फोर की तैयारियों को लेकर अक्सर खबरे आती हैं जिससे पता चलता है कि निर्देशक राकेश रोशन अपने राइटर के साथ चौति किस्त को बड़ा दमदार बनाने में जुटे हैं इसी क्रम में एक ऐसे एहम किरदार की वापसी की बात सामने आई है जिसकी वज़ा से ये फ्रेंचाइजी शुरू हुई थी ये किरदार है जादू जी हां वही एलियन जिसकी शक्तियों ने मंदबुद्धी रोहित महरा को स्मार्ट मेधावी और शक्तिशाली वेग्यानिक में बदल दिया था मुंबई मिरर की रिपोर्ट के अनुसार राकेश रोशन क्रिश फोर में एलियन जादू को वापस लाने पर विचार कर रहे हैं इस आइडिया को लगबख लॉक कर दिया गया है कि 17 साल बाद फिल्म की कहानी में जादू की वापसी होगी वैसे भी क्रिश थ्री में रोहित महरा की डैथ हो चुकी है लिहाजा जादू को फिर से बुलाने का ये पॉफेक्ट समय होगा जादू की वापसी को बहतर स्तर पर दिखाने की तैयारी चल रही है मुंबई मिरर से बातचीत में भी रितिक ने जादू की वापसी का इशारा किया था उन्होंने कहा था दुन कोई मिल गया में जादू का किरदार इंदरवर्धन पुरोहित ने निभाया था जो बॉने कद के कलाकार थे 2014 में उनकी डैथ हो चुकी है जादू के कॉस्ट्रिम औस्टेलियन आर्टिस्ट जॉन कॉर्लनर ने बनाये थे वैसे जादू पर बच्चो के चैनल निकलोडियन पर 2004 में एक एनिमेशन कम लाइब सीरीज आ चुकी है जिसका नाम था जे बोले तो जादू कोई मिल गया 2003 में रिलीज हुई थी इसका सीक्वल क्रिश 2006 में आया था जिसमें रितिक रोशन ने डबल रोल निभाया रोहित महरा और उसका बेटा क्रिश जो खुच सूपर पावर से लैस होता है फ्रेंचाइजी की तीसरी फिल्म क्रिश 3 2013 में आई थी दूसरी क्रिश कभी नहीं आई क्योंकि क्रिश को ही क्रिश 2 माल लिया गया क्रिश 4 और 5 को लेकर राकेश रोशन ने जो आइडिया निकाला है क्या वो रिकॉर्ड्स तोड़ सकता है शारुख खान का क्रिश से क्या रिष्टा था और क्या होने जा रहा है क्रिश 4 की कहानी कहां तक लिखी जा चुकी है और तोंद से 6-pack, abs तक का रितिक रोशन का ये सफर आप बोड़ी और दिमाग में कैसे आग लगा देगा नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गरिमा तोमर, आपका दिल से स्वागत है हमारे चैनल बॉलिक राद स्टोडियोस की एक और नई वीडियो में राकेश रोशन ने 2003 में कोई मिल गया से ये शुरुआत बाद में इसकी दो सीक्वल फिल्म में बनी, 2006 में क्रिश और 2016 में क्रिश 3 सबसे पहली फिल्म रोहित नाम के लड़के की कहानी थी जो उम्र में बड़ा हो जाता है लेकिन उसका दिमाग बच्चे जैसा ही रहता है और इस वज़े से उसे सब सताते भी बहुत है लेकिन एक दिन एक एलियन धर्ती पर आता है, जादू वो जादू रोहित को असीम शक्तियां दे कर जाता है दूसरी और तीसरी फिल्म रोहित के बेटे के बारे में होती है चूंकि रोहित की मा कृष्ण की भग्त होती है और रोहित को शक्तिया देने वाले एलियन जादू का रंग भी नीला होता है इसलिए उसका नाम रखा जाता है क्रिशना अपने पिता की तरह उसमें भी असीम शक्तियां होती है और जब वो मास्क पहन कर लोगों की मदद करने उतरता है तो कहलाता है क्रिश इसे क्रिश सिरीज में ताजी हल चलो रही है डाइरेक्टर राकेश रोशन निगोशना कर दी है कि वो एक साथ दो-दो फिल्में बनाने जा रहे हैं क्रिश 4 और 5 तो हम बात करेंगे इन दोनों फिल्मों में आपको क्या देखने को मिलेगा नवाजुदिन सिद्धिकी इन फिल्मों में दिख सकते हैं जी हाँ कुछ रिपोर्ट्स में ऐसा कहा गया है अगर उनकी कास्टिंग फाइनल है तो अभी तैन नहीं है कि वो किस रोल में नज़र आएंगे च्योंकि सल्मान की किक में विलन बने थे नवाजुदिन सिद्धिकी और उनोंने बहुत बहतरी प्रजशन किया था तो लगाने वाले शायद ये कयास लगा सकते हैं कि वो विलन की भूमिका में दिखे लेकिन अभी कुछ कंफर्म नहीं है इन फिल्मों में सूपर हीरो के रूप में दिखने जा रहे रितिक रोशन के कोस्ट्यूम डिजाइनर और स्टाइलिस्ट गैविन मिगेल हो सकते हैं इन्होंने ही कृष्थरी में कंगना के किरदार काया के कपड़े डिजाइन किये थे जो रबर लेटेक्स से बनाए गए थे इन दोनों फिल्मों के स्टन्ट और स्पेशल एफेक्ट्स के लिए इंटरनेशनल क्र्यू बुलाए जाएंगे देखना होगा कि राकेश रौशन किन हॉलिवूड फिल्मों के क्र्यू लेते हैं क्योंकि कृष्थरी के विएफेक्स तो उन्होंने शारुखान की कंपनी रेड चिली से बनवाए थे साथ ही ये खबर भी है कि अगली दोनों फिल्मों में एक नई एक्ट्रिस की एंटरी होने वाली है इससे पहले क्रिश सिरीज की फिल्मों में प्रीती जिंटा और प्रियंका चोपड़ा जैसी फीमेल लीड रही है अब की कहानी क्रिश के बेटे से शुरू होगी तो उसके लिए किसी नई हिरोईन को लिया जाएगा चूंकि दो फिल्में एक साथ बन रही है तो सिरीज की बाकी फिल्मों के उलट कई नई चेहरे इन में नज़र आएंगे अभी दोनों फिल्मों की स्क्रिप लिखी जा रही है सिरीज की पिछली फिल्मों की राइटिंग टीम में हनी इरानी, रॉबिन वर्थ, राकेश रोशन, सचिन भॉमिक, संजे मासूम, आकर्श खुराना जैसे लोग रहे हैं इस बार स्टोरी, स्क्रीन प्ले और डायलोग किसके होंगे ये भी अभी पता नहीं सब हाइटिया हुआ है अब रितिक रोशन के बारे में तो क्या कहें उनको ग्रीक का गोड कहा जाता है उनकी personality, उनके six abs, उनके looks, उनका dance, उनके stunt, उनके moves, सब कुछ super hit है बॉलिवुड में ही नहीं, हॉलिवुड में, इंटरनाशनल लेवल पर उनको बहुत ही जादा handsome actor के रूप में देखा जाता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि वो हमेशा से ऐसे नहीं थे, जी हाँ, इसके पीछे उनकी बहुत महनत है यूट्यूब trending से लेकर सोचल मीडिया पर एक वीडियो चाया हुआ है ये वीडियो है रितिक रोशन की transformation के बारे में कि कैसे उस आदमी ने बिमारी से उठने के बाद अपनी तोंद को अंदर करके six pack abs बनाए इस सफर की शुरुवात तब हुई जब रितिक रोशन को फिल्म war में काम करने का ओफर आया प्रेडियूसर डायरेक्टर के साथ मीटिंग चल रही थी रितिक ने कहा कि वो इस फिल्म में काम करने के लिए तैयार नहीं है फिर अंदर गए अपनी बॉडी की फोटो कीच कर मीटिंग में लाए जिससे देखने के बाद आदित्य चोप्रा और सिधार्त आनन्द की हवा खिसन गई तरसल रितिक रोशन को slip डिस्क हो गया था जिसकी वज़े से उनका वजन बढ़ गया उपर से पिछले दिनों उन्होंने सूपर 30 फिल्म की थी जिसके लिए उन्हें अपना वजन बढ़ाना भी था उसके बाद उनके हिस्से आई वार जिसके लिए उन्हें अपने शरीर और दिमाग से युद करते हुए शेप में आना था किन चीजों से होकर गुजरना पड़ता है वो आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा ये वीडियो सिर्फ बॉडि बिल्डिंग के बारे में नहीं है ये उस कैरेक्टर के बारे में है जिसे लोग रितिक रोशन के नाम से जानते हैं और वो बनने के लिए रितिक रोशन को क्या क्या करना पड़ता है रितिक फिजिकल ट्रेनिंग के साथ साथ खुद को मोटिवेट करते हुए चलते हैं जो इस वीडियो में कमेंटरी वाला फील डालता है किसी वीडियो को बना देना बड़ी आम बात है लेकिन उससे इंफ्लूएंस होकर किसी से कुछ लिखवा देना बहुत बड़ी बात है आपको इसमें रियल रितिक दिखेंगे हो सकता है वो उस खांची में फिट ना हो पाएं जो आपने अब तक रितिक रोशन के नाम पर अपने दिमाग में गढ़ रखा था फिल्म सुल्तान में सल्मान खान का एक सीन है जहां वो आईने के सामने खड़े होकर अपना बाहर निकला पेड़ देखकर रोते हैं सल्मान उस सीन को करने के लिए बिल्कुल तयार नहीं थे क्योंकि उन्हें दुनिया ने कभी वैसे नहीं देखा हमेशा फिटनेस आईकन माना उससे बड़ी बात ये कि सल्मान ने खुद को कभी वैसे नहीं देखा ऐसे में खुद को मेंटली उस चीज के लिए तयार करना चैलेंजिंग पार था लेकिन वो सीन सिर्फ फिल्म में है सुल्तान की मेकिंग के तमाम वीडियो उपलब्ध हैं उसमें उस पूरे किस्से का जिक्र है कि सल्मान कैसे ये सीन करने को रेडी हुए लेकिन उस सीन से जुड़ी कोई तस्वीर नहीं है ये वही सल्मान है जिनूरे रितिक रौशन को उनकी पहली फिल्म से पहले बौडी बिल्दिंग की ट्रेनिंग दी थी हम इस बात से कुछ साबित करने की कोशिश नहीं कर रहे हैं बस दो कॉन्ट्रास्ट केरेक्टर आपके सामने रख रहे हैं वापस शेप में आने के बाद रितिक रौशन ने कहा अगर ये फिल्म पिट जाती है अगर मैं वहाँ नहीं पहुँच पाता जहां मैं अभी हूँ कम से कम इस दौरान मैंने वो तो किया जो मैं करना चाहता था, ये 6 महीने का ट्रांस फोर्मेशन मैंने एंजॉय किया, नहीं बना बोड़ी, तो नहीं बना, ठीक है, 6 महीना एंजॉय किया मैंने वेल ये वही पर्सनल पुट है जिसके बाद हम अभी थोड़ी देर पहले कर रहे थे इतनी महनत करने के बाद ये आदमी फिल्म वार में अपने इंट्रो सीन शूट से पहले चहरे पर अपने हातों से मेकप करके जूरियां लाता है ताकि उसका किरदार फिल्म में उम्र दराज और अनुभवी दिख सके और फिर अपने बच्चों के बारे में बात करते हुए भी रितिक रोशन ने कहा मैं अपने बच्चों को हमेशा सिखाता हूँ कि तुम्हें खुद पर गर्ब करना चाहिए कि तुमने किसी भी काम में अपना बैस्ट दिया है तुम्हें सिर्फ वही करने की जरूरत है मैं उनसे ये नहीं पूछता कि वो फर्स्ट आये, सेकेंड आये या लास्ट आये क्योंकि मुझे फर्क ही नहीं पड़ता और मुझे वाकरी फर्क नहीं पड़ता मैं उनसे पूछता हूँ कि क्या तुमने सारा खुन पसीना उस काम में लगा दिया है अगर उनका जवाब हाँ है, तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि बस वही करने की जरूरत है, लाइफ में और क्या कर सकते हो तूँ, सिर्फ इमानदारी के साथ महनत करते जाएं, सफलता तो आपके कदम खुद बखुद चूम लेगी तो दोस्तों, आप रितिक रोशन की इन बातों से कितना सहमत हैं और आपको कितना बेसबरी से इंतिजार है इस सूपरस्टार की आने वाली फिल्म को लेकर, राकेश रोसन ने जो सोच लगाई है, क्या वो रिकार्ट तोड़ सकती है, तलाक के 6 साल बाद, क्यों साथ आये रि की फिल्म क्यों होने जा रही है, क्रिस 4 और क्रिस 5, क्रिस 4 को अंग्रेजी में बनाने की प्लानिंग क्यों की जा रही है, मैं आपका स्वागत करता हूँ, बॉले ग्रैट के फिल्मी गलियारे में, राकेश रोसन नई फिल्म ला रहे है, क्रिस 4 और 5, राकेश रोसन ने 2003 म कोई मिल गया से शुरुआत की थी बाद में इसकी दो सिक्वल फिल्में क्रिस 2006 और क्रिस 3 2016 में आई इसी क्रिस रीज में ताजी हलचल हो रही है डारेक्टर राकेश रोसन ने घोस्रा कर दी है कि वे एक साथ दो फिल्में बनाने जा रहे हैं क्रिस 4 और क्रिस 5 यही नहीं रा के फिल्म वार के बरावन ले जाने का फ्रेस्टा किया गया है बदाया जा रहा है कि सीनियर रोसन ने अपने इस फिल्म का बजट 2500 क्रोन रूपए के करीब रखा और ये हिंदी सिनेमा की अब तक की सबसे बड़े बजट की फिल्म होने जा रहे है यही नहीं क्रिस 4 का और भी चेंजिस किये जा रहे हैं मेकर्स क्रोना का फायदा उठाकर के इसके स्क्रिप्ट को आउट्ट टाइट कर रहे है और इसका स्क्रिण प्ले कहा जा रहा ही कुछ सीन का फिर से लिखा जा रहा है क्रोना की वज़ा से सब लोग घरों में बंद है क्योंकि अगर 2021 दर आ रही है रितिक की एक्स वाइफ सुजयन खान वो वापस रितिक के साथ आ गई है अगले 21 दिनों के लिए ताकि इतने लंबे समय तक उनकी दोनों बच्चे मम्मी या पापा से मिल रहे हैं पहले रितिक का वो इंस्टा पोस्ट देखिए फिर हम इसमें लिखी बातों को शाट में समझाते हैं बेसेकले अपने इस पोस्ट में रितिक पता रहे हैं कि एक पिता के तौर पर इस देश बापी लोगड़ाउन के दौरान अपने बच्चों के साथ ना रहपाने के बारे में कोश सोज भी नहीं सकते एक माता पिता जो अपने बच्चों की आधी-ाध कश्री रखते उनके लिए समस्षा ये है कि दूसरे के अधिकार छेत में दखल दिये बिना वो अपने बच्चों के करीब कैसे रह सकते हैं रतिक इसमें आगे जोडते हैं ये सुजयन मेरी पूर पतनी की तस्वीर है जिनोंने टेंप्रेरी तौर पर अपना घर छोड़ दिया है ताकि हमारे बच्चों को अनिश्चित काल तक हम दोनों में से किसी एक से अलग ना रहना पड़े हैं इतनी मदद के लिए हमारी जर्नी को समझने के लिए हमारे बच्चे यही कहानिया सुनाएंगे जो हम उनके लिए बनाएंगे सुजेन खान पेशे से इंटेरियर डिजाइनर है वो बॉलिवूड अक्टर और फिल्मेकर संजे खान की बेटी दिसंबर 2000 में रितिक और सुजेन की साधी कुई इस कपल के दो बेटे हैं रहान और रिदान 2014 में रितिक और सुजेन ने आपसी सहमती से अलग होने का फैसला लिया हाला कि दोनों अभी एक दूसरे को बेस्ट प्रेंड बताते हैं अगर रितिक की बात करें तो दो साल के गैब के बाद 2019 में उनकी दो फिल्में रिल्में रिलीज वी बिहार बेस्ट मैथमेटिसियम अ क्रिस 4 और क्रिस 5 पर काम सुरू हो गया है क्रिस 4 की शूटिंग कब से सुरू होने जा रही है क्या क्रिस 4 में कैप्टन अमेरिका की इंट्री होने जा रही है क्रिस 4 में जादू की वापसी क्यों होगी राकेस रोसन ने क्रिस 4 को लेकर के क्या कहा शराबी लड़कियों को में स्ट्यूरियो टाइप्स क्यों दिखाया गया है स्फोर का टीजर कब आ रहा है मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉले गरात के फिल्मे गलियारे में इस लॉक्डाउन के खत्म होते ही राकेस रोजतन क्रिस फोर के शूटिंग शूरू कर देंगे और इस बार क्रिस फोर क कहानी में जादू की वापसी हो रही है क्योंकि 2003 में जब इस फ्रैंचाइजी की पहले फिल्म कोई मिल गया आई तो श्टीवन स्पेलवर की एटी की तरज पर आप परग्रा से एक प्यारे से जीव को भारत के कसौली में ले आए वो नीला था उसने हमारे सरीर में बड़े लेकिन उम्र में छोटे रोहित को अनूठी सक्तिया दी फिर वो गजब डांस करने लगा डॉले शौले निकल आए क्या फाइटिंग करता था लेकिन उसी जादू को आपने बेदर्दी से उसके गरह तो वापस भेजा लेकिन एक बार फिर धर्ती पर नहीं लाए एक बार खाने पर भी नहीं बुड़ाए हाँ 2006 में आई सिक्वल क्रिस के एंड में आपने हमें उम्मीदों से भर दिया कि जब रोहित ने अपने पापा के कंप्यूटर का इस्तमाल करके जादू से संपर किया और दूर आसमान में उसकी स्पेस सिभी दिखी लेकिन तीसरी फिल्म म की लेटेस्ट फिल्म में मसीनों के डाइनासोर ये लोग बड़ी चलाकी से ले आए आप भी ला सकते हैं जंगलों के बीच कहीं नार्थिस्ट में शूटिंग कर लेना अभी फरहान अक्तर ने भी तो मेगाले में की थी वहाँ डाइनासोर नकली भी नहीं लगेंगे और कोई मिल गया में हमने एटी वाला आइडिया लिया इस बार जुरासिक पार्क वाला ले लेते हैं मजा आएगा इस बार हॉलिवड की किस सुपर हीरो फिल्म से प्रिना लेने जा रहे हैं गम्हीरतार से सोचना पहले फिल्म में आपने इस फिल्वर का आइडिया लिया दू सुपर हीरो वाले काल में कोशिश करिए कि इसे बैट मैं स्ट्रीज की फिल्मों जैसा रखिए जहां बहुत ज्यादा बिजूल इफेक्ट की जरोत नहीं बैट मैं स्ट्रीज में क्रिष्टोफर नोलेन ने फिल्म बनाई कुछ हो ऐसा अगर बड़ों को नहीं तो बच्चों को ही टार्गेट करना है तो हल्क वाले मैं रिजम डाल दो क्रिस्प में आरेन मैं वाले वन लाइनर भी बहुत अच्छे लगेगे चुकि सक्तियों के मामलों में वो थोर जैसा है तो वहां से वो लिलेना बस म्यूटन मत लाना और कुछ भी मत करना अगर फिल्मी गलियारों की बात माने तो क्रिस्पोर में एक सरावी लड़की का करेक्टर डाला जा रहा है कहते हैं कि लड़कियां सराव हैंडिल नहीं कर सकती है अब आप कहेंगे कि ये कहने की बात नहीं है अस्थापिस सथ है लड़कियों से जुड़े तमाम इस्तेयो टैप्स यानि पूरवा ग्रोहों को इसी तरह बार-बार दोरा कर सच बना दिया जाता है लड़कियां किस तरह सराप हैंडल नहीं कर पाती इसका नुमाइस बार-बार हमारे फिल्मों में होती है जैसे दिल वाले दुलहनियां ले जाएंगे में काजोल जरासा जूमलू मैं गाते हुए दिवानों की तरह नाचने लग कल हो ना हो में वैसे सीरियस रहने वाली नैना यानि प्रिती जिंटा अचारक जैकेट उतार कर नाचने लग अगली और पगली के गीत मैं टल्ली हो गई का भी यही हाल है यह सभी गीत आउरतों के एक सांस में सराब पीने के सीन से सुरू होते हैं हमारी फिलों में सराब कभी नॉर्मली नहीं पी जाती बहुत ज़्यादा खुसी, बहुत ज़्यादा दुख या हमेशा कोई पॉइंट प्रूप करने के लिए सराब का सिवन करता दिखाया जाता है अगर सीन में लड़की हो तो लड़की क्यों पी रही है हमेशा उसका बैक ग्राउंड दिया जाएगा उदास होगी ब्रेक अप हुआ होगा या अपनी कामुकता जाहिर करने का कोई जर्या खोज रही होगी जैसे कार्थिक कॉलिंग कार्थिक का एक सीन है सुना ली मेरे लडिंग ले आओ पिपसी औरेंज जूस अइपल जूस सुना ली जूस चलेगा लेकिन उसे बोधका के साथ डायलूट करना फरहार अक्तर के किर्दार कार्थिक के थौट प्रोसेस और ब्लीब सिस्टम का हिस्सा ये बात है ही नहीं कि लड़की सराब पिएगी ऐसा रियल लाइप में भी होता है जब भी एक लड़की एक और लड़की लड़की को पीने से रोकना फिर भी वो ना रुके और बेहत नसे में हो तो उसे थामना नसे में जब वो कामुकता जाहिर करने लगे तो आश्चर दिखाना और फसा हुआ महशुष करना उसे सुरच्छित बिस्तर तक पहुँचाना नसे में उसका फाइदा ना उठाकर महान बनना इस तरह हिरोईन के सराब पीने से हिरोईन का इंपेल्सिव बिहेबियर और हीरो का पौरुस और उदारता एस्टेबलिस होते हैं इसलिए सराबी लड़कियों के रेप होते हैं लगातार फिल्मों से ही हमें बताया जाता है कि सराब पी हुई लड़की का शरीर अलेबल होता है वो खुद पर कावुखो चुकी होती है ऐसे में लड़के तो उसकी और आकरसित होंगे ही खास कर तम जब लड़की नसे में होने के बाद वो अपनी जैकेर बगएरा उतार कर फिंग दे शराब, रेप और योन सोचन के मसलों पर बिक्टिम ब्लेमिंग का सबसे सही तरीका है सराब पीना पुरुस को नियंतरन देना है इसलिए सराब पीते ही आवरत 90 फिस्दी गुराह कर चुकी होती है रेपिस्ट को बस बचा हुआ दस प्रिस्द काम करना होता है आउट आफ कंट्रोल लड़कियां मर्सरीज गारी से चल रही नसे में धोत लड़की ने बाइक को टक कर मारी सराब पीकर लड़कियों ने बस उलुकी की पुलिश स्टेशन में हंगामा किया बंदरा इलाके में महिला ने शराब पीकर जम कर हंगामा किया सराब के नसे में लड़कियों ने ऐसा हंगामा किया कि सनक पर जाम लग गया सहारा माल के सामने एक दूसरे पर तूट पड़ी लड़कियां सुद भुद खो कर लड़ती रही खुले मैदान में जजबात बाहर आए ये कुछ लाइन्स है न्यूज टीवी के उन प्रोग्राम से जो नसे में जगडा करती लड़कियों पर बने हैं ये कम है ऐसे प्रोग्राम हर तीसरे चौथे दिन किसी ना किसी न्यूज चैनल पर दिख सका आप सब्द कहना भी खराब है किसी को चोटिल करना इससे भी खराब है मगर ऐसा जब पुरुस करते हैं तो उसमें किसी न्यूज चैनल को कोई न्यूज बैलू नहीं दिखती सराब पी हुई महिला सौट पॉंड की तरह है उसके हंगामा करते हुए पुरा देश देखता है कि देखें क्या हरकत करेगी बिखरे बाल होंगे, छोटी ड्रेस होगी, कूट फांद करेगी तो उसकी बॉडी का अच्छा लुक मिलेगा औरत और सराब भासा, कला और साहित में औरत के जीवन में सराब की भूमका नहीं है जिस औरत के जीवन में सराब की भूमका है, वो एक अपवाद है शराब और और औरत की भूमका एक साथ पुरुस की जीवन में दर्ज होती है बड़ी सहिस्ता के साथ सराब और शवाब जैसे फ्रेज इस्तमाल करते हुए हम भूल जाते हैं कि इस भासा के केंद में पुरूस हैं नायका जब कामुक और चरत्रीहीन होती है तो नायक के लिए वो सराब की सहेली होती है जैसे अंगूर का दाना या तंदूरी मुर्गी जब यही महला घरेलू होती है तो वो पती की सराब छुबा कर उसका जीवन समारने वाली बन जाती और अस सराब पीने वाली नहीं होती या तो वो पिलाने वाली होती है या फिर पीने की वजा होती है इसलिए वो शेरो शायरी में या तो शाकी के तौर पर दर्ज है या प्रेमका के तौर पर अब क्रिश फोर मूवी की कहानी इन सारी वरजनाओं को धोस कर देगा क्योंकि राकेस रोसन क्रिश फोर की कहानी में एक ऐसा किरदार लिख रहे हैं जो लड़कियों के देखने का नजरिया बदल देगा क्रिश फोर में क्यों नजर नहीं आएंगी प्रियंका चोपडा किस एक्ट्रेस ने छिनी प्रियंका चोपडा की जगा क्रिश फोर की जिहां दोस्तों एक बार फिट से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल बॉली ग्राद स्टूडियोस की इस नई अपडेट में क्रिश फोर का लोग बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं बॉलीवूड एक्टर रितिक रोशन ने हाली में फिल्म वाट से कमाई के कई रिकॉर्ड तोड़ दिये थे और रितिक रोशन एक बार फिर अपनी फेमस फ्रंचाइजी क्रिश के जरिये बड़े परदे पर दिखाई देने वाले हैं खास बात ये है कि इस बार उनकी फीमेल जोडीदार होंगी कोई और नहीं बल की दीपिका पादू कोण और उसी जोडी को परदे पर देखने के लिए लोग लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं फिल्म क्रिश फोर के लिए दीपिका पादू कोण और रितिक रोशन की बात फाइनल हो जाती है लेकिन ऐसा नहीं हुआ हालांकि अब क्रिश फोर की जोड़ी से इंतिजार खत्म हो सकता है एक रिपोर्ट के अनुसार दीपिका का क्रिश फोर में आना लगभगते है हालांकि अभी तक दीपिका पादू को लेकर कोई आधिकारिक घोशना नहीं की गई है रिपोर्ट के अनुसार प्येंका चौपडा पहले सभी क्रिश फिल्मों में नजर आ चुकी है और पिछली बार कंगना रानोड भी रिपिक रोशन के साथ दिखाई दी अब माना जा रहा है कि इस बार दीपिका पादू को फिल्म का हिस्सा होंगी रितिक और उनके पितार राकेश रोशन दीपिका को इस रोल के लिए लेना चाहते हैं लेकिन दीपिका का रोल उनकी मौझूदगी के काबिल होना चाहिए तबी वो इस फ्रंचाइजी का हिस्सा बनने के लिए राजी होंगी बता दें कि क्रिश की तीन फिल्म में आ चुकी हैं हर बार कहनी को आगे बढ़ाया जा रहा है दरसल क्रिश की शुरुआत फिल्म कोई मिल गया से हुई थी जिसके बाद से फिल्म लगातार आगे चल रही है अब भी फिल्म की शूटिंग और रिलीस रेट को लेकर कोई जानकारी सामने नहीं आई है तो दोस्तों आपको क्या लगता है क्या इस बार क्रिश 4 में रितिक रोशन के साथ आप इस बार दीफिका पादुकोर को देखना पसंद करेंगे या पहले की तरह पुरियंका चोप्रा को हम सब के पसंदीदा सूपर हीरो क्रिश यानि की इरितिक रोशन जल्द ही धमाका करने जा रहे हैं जी हां लगता है वार और सूपर थर्टी फिल्म की सफलता का कुछ जादा ही जोश उभराया है उनमें तब ही तो लगतार फिल्म में साइन करते चले जा रहे हैं तो उनके पिता राकेश रोशन क्रिश फोर को दमाकेदार बनानी की तयारी में लगे हो हैं जिसकी वज़े से कुछ ना कुछ फिल्म से जुड़ी ऐसी खबर सामने आती हैं कि लोग एकसाइटमेंट में पागल हो जाते हैं अभी हाल ही में पता चला कि फिल्म के विल्म खुद रितिक रोशन होने वाले हैं अगर इस बात पर विचार किया जाए कि फिल्म के विल्म और हीरो दोनों रितिक रोशन होंगे तो अगर फिल्म की एकसाइटमेंट और फिल्म में एंटर्टेनमेंट का लेवल ही नहीं रह क्यूंकि उन्होंने अॉरेडि कहीं फिल्मों में अच्छे विलन की भूमी का निभाई है, Har cultствoda वही खुलामान का के तो गरी उन्होंने की आलेडी क काफी बड़े स्तर पर इसमिने वाल कि एक्षन सेन करने के लिए हॉलिबुड के एक्शन डारेक्टर्स को लाया जाएगा, फिल्म में काफी जबरदस्त एक्शन होगा, क्रिश फोर को बड़े स्तर पर बनाया जा रहा है, ताकि बॉक्स ओफिस पर भी फिल्म बड़ा धमागा कर सके, सभी जानते हैं कि इस फ्रेंचाइजी की रिलीज हुई अब तक सभी फिल्मों ने बॉक्स ओफिस पर तहल का मचाया है, और रितिक रोशन को सभी ने खूब पसंद किया है, और दिल्चस्ब बात तो ये है कि जब से दर्शकों को इस बारे में पता चला है कि विलन की भूमिका में रितिक रोशन नज़द आएंगे, उन्होंने पोस्टर्स उनके लुक क्रियेट करने भी शुरू कर दिये हैं, लगातार पोस्ट पर पोस्ट की जा रही हैं और काफी अच्छा लुक भी दिया है उन्होंने अपने सूबस्टार को यानि कि रितिक रोशन को, तो दूसरी और दर्शकों की रूची इस फिल्म में जादा इसलिए भी है क्योंकि राकेश रोशन इसे बाहुबली की तरज पर बनाने वाले हैं, तो इस बार किसी न्यू कमर की एंट्री होने वाली है, वहीं अब की कहानी क्रिश के बेटे से शुरू होगी तो उसके लिए किसी नई हिरोईन को तो अवेश्य लिया जाएगा, चूंकि दो फिल्म में एक साथ बन रही हैं, तो सिरीज की बाकी फिल्मों के उलट कई नए चेहरे भी नज़र आएंगे, साथ ही ये भी सुनने को मिला कि फैंस चाहते हैं कि रितिक रोशन खुद विलन की भूमी का निभाए, इसलिए तो उन्होंने पोस्टर्स भी बनाने शुरू कर दिये हैं, तो क्या आप भी चाहते हैं कि रितिक रोशन ही खुद विलन की भी भूमी का निभाए, क्या आपने भी कोई पोस्टर बनाया है, हमारे साथ शेयर जरूर करें, ये वीडियो अगर पसंद आए, तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजेगा, और देखते रहिए हमारे चैनल, क्रिस फोर का टीजर कब आ रहा है, क्रिस फोर को एवेंजर्स की तर्च पर क्यों बनाया जा रहा है, मैं आपका स्वागत करता हूँ, बॉले गराद के फिल्मी गलियारे में, काफी समय से पूरी काइनात केवल दो लोगों को मिलाने में लगी हुई है, रेतिक रोसन और दीबका पदुकोर, फैन सिंदो सुपर स्टार को एक साथ देखने के लिए तरस गए हैं, लेकिन आप उनकी मुराद पूरी हो चुकी है, क्योंकि दीबका पदुकोर क्रिस रीज की अगली हिरोईन होगी, अगर फिल्म में दीबका पदुकोर हैं तो उस मताबिक रोल भी होना चाहिए, ऐसे में उनके लिए एक दमदार सुपर गल का किरदार लिखा जा रहा है, जो क्रिस की सुपर पाउर को पूरी तरह से टक कर दे सके, इससे पहले क्रिस रीज में प्रिती जिन्टा, प्रियंका चौपडा और कंगना रनावत दिखाई दे चुकी है, ऐसे में दीबका पदोकोण के साथ फिल्म की स्टार्डम को चार चान लग जाएगा, वहीं दीबका को काफी समय बाद किसी ग्लैमर्स रोर में देखा जाएगा, पहले आफवात ही कि इस फिल्म को संजे गुपता डारेट करेंगे, लेकिन संजे गुपता ने साब कहा है कि मैं केवल इतना ही कह सकता हूँ कि मैं राइटिंग टीम का हिस्सा हूँ, इसके लावा फिल्म के बारे में जो भी फैसरा लेंगे, वो राकेश रोसन लेंगे, संजे गुपता ने रितिक रोसन के फिल्म काबिल का भी डारेक्शन किया था इस फिल्म में रितिक के साथ यामी गौतम लीड रोल में थे सुपर हीरो की कहानिया बच्चों में कैसे लाती हैं परिवर्तन ऐसा कहा जाता है सुपर हीरो के पास दैबिये अत्वा अध्भुश सक्तिया होती हैं जो लोगों और समाज की भलाई के लिए काम करती हैं सिनेमा जगत में ये काफी प्रचित है इने फरिस्ता भी कहा जाता है इन फरिस्तों को बच्चों से लेकर बड़े तक बहुत पसंद करते हैं जिसने बुरे लोगों को नहीं बुराई को जड़ से खत्म करने की कसम खाई थी वो कोई और नहीं भारत का पहला सुपर हीरो सक्तिमान है इसके बाद कई सुपर हीरो ने लोगों का दिल जीत लिया बॉलिवुड के सुपर हीरोज में सबसे ज़ादा पसंद किया गए थे Mr. India क्योंकि वो एक साधारान इंसान से सुपर हीरो बनता है और बच्चों सो बहुत प्यार करता है मिस्टर इंडिया की सादगी उसे सबसे अलग बनाती है मिस्टर इंडिया ये भी सिखाता है यदि हम खुद का आत्मिस्वास बनाए रखे तो मोगैंबो जैसे बुरी सक्तियों को आसानी से हरा सकते हैं भले हमारे पास सुपर पाउर ना हो लेकिन अपने भीतर छुपे आत्मिस्वास के पाउर को पहचानना बहुत जोरी है वैसे भारतिये सुपर हीरो में देखा जाये तो आरेमान, फ्लाइंग जट, जूनियर जी, रावन, क्रेस, मिस्टर इंडिया, सक्तिमान, तूफान इन्हें सबसे ज़्यादा पसंद किया गया है अगर बाहर के सुपर मेन की बात किया जाये तो जैसे आरन मेन, स्पाइडर मेन, सुपर मेन, डेर डेविल, बैट मेन, डोरे मोन, जैसे सुपर हीरोज को सबसे ज़्यादा लोगों ने पसंद किया है यही वजह है कि राकेश रोशन क्रिस्फोर का निर्माण करना चाहते हैं अब वो क्रिस्फोर को इंटरनेशनल लेवल की फिल्म बनाना चाहते हैं इसलिए इस फिल्म का निर्माण Avengers Inmitry War की तरज पर किया जाएगा माना जा रहा है कि इस साल के अंध तक इस फिल्म का टीजर भी लॉंच कर दिया जाएगा राकेश रोशन के जगा कौन डायरेक्ट कर सकते हैं क्रिश फोर और इंडिया के वो कौन से सूपर हीरोज हैं जिन्होंने किया था हम सब के दिलों पर आज हेलो दोस्तों मैं सोनी का सौगत करती हूँ आपका हमारे चैनल पॉलिग्राफ स्टूडियोज में दोस्तों पिछले काफी टाइम से रोशन की क्रिश फोर का इंतजार किया जा रहा है अभी इस फिल्म की स्क्रिप्ट पर काम चल रहा है स्क्रिप्ट की राइटिंग टीम में संचे गुपता भी शामिल है लेकिन हाल ही में मुंबई मुरर को दिये एक इंटर्व्यू में संचे गुपता से पूछा गया कि क्या वो क्रिश फोर भी डारेक्ट कर सकते हैं तो उन्हों ने कहा मैं केवल इतना ही कह सकता हूं कि मैं राइटिंग टीम का हिस्सा हूं इसके अलावा फिल्म के बारे में जो भी फैसला लेंगे वो राकेश रोशन लेंगे क्योंकि क्रिश उन्हीं की फ्रेंशाइसी है अब देखना यह होगा कि क्या रितिक रोशन को भी वही डारेक्ट करेंगे खेर दोस्तों ये तो थी क्रिश फोर की बात लेकिन क्या आपको याद है वो सूपर हीरोस जिन्हें देख कर हम बड़े हुए हैं वो सूपर हीरोज जुनोंने हमें चोटी मगर मोटी बाते सिखाई। वो सूपर हीरोज जुनोंने हमें दूसरों की मदद करना सिखाया। चलिए आज उनी सूपर हीरोज को याद कर लेते हैं। दोस्तों शक्तिमान, शक्तिमान भारत का सबसे जादा देखे जाने वाला सीरियल था, शक्तिमान को हर कोई अपने सबसे करी मानता था, इस सीरियल को लिमका बुक उफ रिकॉर में भी शामल किया गया था, शक्तिमान भारत का सबसे लोगप्रिया सूपर हीरो था, इस किरदा उसके बाद आया आर्यमान ब्रह्मान को बचाने की रादे से आया आर्यमान बहुत ही कम समय में लोगों के दिलों में छा गया हालांकि आर्यमान को शक्तिमान से कड़ी टक्कर मिलती थी लेकिन इसके बावजूद आर्यमान ने अपनी अलब पहचान बनाने में काम्यावी पा आर्यमान के पास भी बहुत सारी शक्तिया थी जिसकी नकल बच्चे घरों पर किया करते थे हालांकि आर्यमान के कहानी अंग्रेजी फिल्म स्टार वर्स से मिलती जुलती थी फिर आया ऐसा शो जिसमें मेल नहीं बलकि फीमेल सुपर हीरो थी ऐसा पहली बार हो रहा था वो सुपर हीरो जो मुमकिन को नामुमकिन कर देती थी और नामुमकिन को मुमकिन अब तक तो आप समझी गए होंगे कि मैं सोन परी की बात कर रही हूँ दोस्तों इस सीरियल ने टीवी की दुनिया में काफी नाम कमाया और जम कर धूम बचाई सीरियल की लोग पुरियता का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि इस सीरियल को कई भाशाओं में दिखाया जाता था इस सीरियन में अच्छाई और बुराई के बीज की जंग को दिखाया गया था जिससे सब को सीख तो मिलती ही थी साथ ही एंटर्टेन्मेंट भी होता था दोस्तों वो हमारी सूपर हीरोस की दुनिया जहां हम उन जैसा बनने की कोशिश किया करते थे और मेरे एक दोस्त ने तो शक्तिमान का कॉस्चुम भी लिया था और वो उसे पहन कर खूद को शक्तिमान समझ लेता था क्रिस फोर और फाइब को बनाने को लेकर राकेश रोसन ने जो सोच लगाई है क्या वो रिकार्ट तोड सकती है तलाक के छे साल बाद क्यों साथ आये रितिक और सुजैन खान हिंदी सिरेमा की अब तक की सबसे बड़े बजट की फिल्म क्यों होने जा रही है क्रिसपोर और क्रिसपाइब क्रिसपोर को अंग्रेजी में बनाने की प्लानिंग क्यों की जा रही है मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉले गर्यात के फिल्मी गलियारे में राकेस रोसन नई फिल्म ला रहे हैं क्रिस 4 और 5 राकेस रोसन ने 2003 में कोई मिल गया से सुरुवात की थी बाद में इसकी दो सिक्वल फिल्में क्रिस 2006 और क्रिस 3 2016 में आई इसी Chris Rees में ताजी हलचल हो रही है डारेक्टर राकेस रोसन ने घोस्रा कर दी है कि वे एक साथ दो फिल्में बनाने जा रहे है Chris 4 और Chris 5 यही नहीं राकेस रोसन अप फिल्म Chris 4 को अपनी पिछली फिल्मों से कहीं बड़े अस्तर पर फिल्माने की तयारी कर रहे है Chris 4 के कुछ एक्षन द्रिस फिर से लिखे गए है और इनका अस्तर रितिक के फिल्म वार के बरावन ले जाने का फ्रेश्टा किया गया है बदाया जा रहा है कि सीनियर रोसन ने अपने इस फिल्म का बजट 2500 क्रोन रूपए के करीब रखा है और ये हिंदी सिनिमा की अब तक की सबसे बड़े बजट की फिल्म होने जा रहे है यही नहीं Chris 4 का अंग्रेजी संस्क्रण भी बनेगा और इस बार इसका लोग पूरी तरह इंटरनेशनल बज़ार के मुताबिक रखा जाएगा क्रोना की वज़ा से Chris 4 और Chris 5 की कहानी में और भी चेंजिस किये जा रहे है मेकर्स क्रोना का फाइदा उठा करके इसके स्क्रिप्ट को आउट टाइट कर रहे है और इसका स्कीन प्ले कहा जा रहा है कुछ सीन का फिर से लिखा जा रहा है क्रोना की वज़ा से सब लोग घरों में बंद हैं क्योंकि अगर 2021 देखना है ते 20 दिन घर में ही बिताना पड़ेगा इसी समय रितिक रोश्टन एक इंस्टाग्राम पर पोस्ट करते हैं इस पोस्ट में एक फोटो है और साज में लंबी चौणी प्यारी बात हैं उस फोटो पर नजार आ रही है रितिक की एक्स वाइफ सुजैन खान वो वापस रितिक के साथ आ गई है अगले 21 दिनों के लिए ताकि इतने लंबे समय तक उनकी दोनों बच्चे मम्मी या पापा से मिल लिए पहले रितिक का वो इंस्टाग्राम पोस्ट देखिए फिर हम इसमें लिखी बातों को शार्ट में समझाते हैं बेसिकले अपने इस पोस्ट में रितिक पता रहे हैं कि एक पिता के तौर पर इस देश बापी लॉकडाउन के दौरान अपने बच्चों के साथ नरह पाने के बारे में कोश सोच भी नहीं सकते एक माता पिता जो अपने बच्चों की आधी-ाधी कश्री रखते हैं उनके लिए समस्था ये है कि दूसरे के अधिकार छेत में दखल दिये बिना वो अपने बच्चों के करीब कैसे रह सकते हैं रतिक इसमें आगे जोडते हैं ये सुजयन मेरी पूर पत्नी की तस्वीर है जिनोंने टेंप्रेरी तौर पर अपना घर छोड़ दिया है ताकि हमारे बच्चों को अनिष्टित काल तक हम दोनों में से किसी एक से अलग ना रहना पड़े हैं थाइंक्यू सुजयन इतनी मदद के लिए हमारी जर्नी को समझने के लिए हमारे बच्चे यही कहानिया सुनाएंगे जो हम उनके लिए बनाएंगे सुजयन खान पेशे से इंटेरियर डिजाइनर है वो बॉलिवूड अक्टर और फिल्मेकर संजय खान की बेटी भी दिसम्बर 2000 में रितिक और सुजयन की साधी कुई इस कपल के दो बेटे हैं रहान और रिदान 2014 में रितिक और सुजयन ने आपसी सहमती से अलग होने का फैसला लिया हाला कि दोनों अभी एक दूसरे को बेस्ट फ्रेंट बताते हैं अगर रितिक की बात करें तो दो साल के गैब के बाद 2019 में उनकी दो फिल्मे रिलीज वे बिहार बेस्ट मैथमेटिसियम अनन्द कुमार की बायपिक शुपर्था टीप जिसे क्रिटिक्स ने पसंद किया और वार जिसमें वो टाइगर स्राप और वानी कपूर के साथ दिखाई थे वार 2019 की सबसे कमाओ हिंदी फिल्म साबित हुए अब क्रिस फोर और क्रिस आई पर काम सुरू हो गया है क्रिस फोर का टीजर कब आ रहा है क्रिस फोर को एवेंजर्स की तर्च पर क्यों बनाया जा रहा है मैं आब का स्वागत करता हूँ बॉले गराथ के फिल्मी गलियारे में काफी समय से पूरी काइनात केवल दो लोगों को मिलाने में लगी हुई है रेतिक रोसन और दीबका पदुकोर्ण फैंस इन दो सुपर स्टार को एक साथ देखने के लिए तरस गए है लेकिन अब उनकी मुराद पूरी हो चुकी है क्योंकि दीबका पदुकोर्ण क्रिस रीज की अगली हिरोईन होगी अगर फिल्म में दीबका पदुकोर्ण है तो उस मताबिक रोल भी होना चाहिए ऐसे में उनके लिए एक दमदार सुपर गल का किरदार लिखा जा रहा है जो क्रिस की सुपर पाउर को पूरी तरह से टक कर दे सके इससे पहले क्रिस रीज में प्रिती जिंटा, प्रियंका चौपड़ा और कंगना नरावत दिखाई दे चुकी है ऐसे में दीबका पदुकोर्ण के साथ फिल्म की स्टार्डम को चार चान लग जाएगा वहीं दीबका को काफी समय बाद किसी ग्लैमर्स रोर में देखा जाएगा पहले अफवात ही कि इस फिल्म को संजे गुपता डारेक्शन करेंगे लेकिन संजे गुपता ने साब कहा है कि मैं केवल इतना ही कह सकता हूँ कि मैं राइटिंग टीम का हिस्सा हूँ संजे गुपता ने रितिक रोशन के फिल्म काबिल का भी डारेक्शन किया था इस फिल्म में रितिक के साथ यामी गौतम लीड़ रोल में थे सुपरहिरो की कहानिया बच्चों में कैसे लाती है परिवर्तन ऐसा कहा जाता है सुपर हीरो के पास दैबियें अत्वा अध्भुत सक्तिया होती है जो लोगों और समाज की भलाई के लिए काम करती हैं सिनेमा जगत में ये काफी प्रचित है इने फरिस्ता भी कहा जाता है इन फरिस्तों को बच्चों से लेकर बड़े तक बहुत पसंद करते हैं जिसने बुरे लोगों को नहीं बुराई को जड़ से खत्म करने की कसम खाई थी वो कोई और नहीं भारत का पहला सुपर हीरो सक्त किमान हैं इसके बाद कई सुपर हेरो ने लोगों का दिल जीत लिया बॉलिवूड के सुपर हेरो जगत में सबसे जादा पसंद किया गए थे मिस्टर इंडिया क्योंकि वो एक साधरान इंसान से सुपर हेरो बन्ता है और बच्चों से बहँत प्यार करता है मिस्टर इंड लेकिन अपने भीतर छुपे आत्मिस्वास के पाउर को पहचानना बहुत जोरी है वैसे भारतिये सुपर हीरो में देखा जाये तो आरेमान, फ्लाइंग जट, जूनियर जी, रावन, क्रेस, मिस्टर इंडिया, सक्तिमान, तूफान इन्हें सबसे ज़्यादा पसंद किया गया है अगर बाहर के सुपर मेन की बात किया जाये तो जैसे आईरन मेन, स्पाइडर मेन, सुपर मेन, डेर डेविल, बैट मेन, डोरे मोन, जैसे सुपर हीरोज को सबसे ज़्यादा लोगों ने पसंद किया है यही वजह है कि राकेश रोसन क्रिश्फोर का निर्मान करना चाहते हैं अब वो क्रिश्फोर को इंटरनेशनल लेवल की फिल्म बनाना चाहते हैं इसलिए इस फिल्म का निर्मान Avengers Inventory War की तर्ज पर किया जाएगा माना जा रहा है कि इस साल के अंध तक इस फिल्म का टीजर भी लांच कर दिया जाएगा इस बार क्रिश्फोर में क्या क्या चेंजिस देखने को मिलेंगे क्या फाइनली कोई मिल गया के बाद क्रिश्फोर से होने जा रही है जादू की वापसी नमस्कार दोस्तों मैं गरिमा सिंग आपका दिल से स्वागत है हमारे चैनल बॉलिग्राद स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में सबसे पहले तो राके शौचन जी से हमारा एक सवाल है कि जादू कहा है 2003 में स्रजाइबी की शुरुआत हुई थी जब हमें जादू देखने को मिला एक दूर गरह से जीवधर्ती पर आता है जो नीले रंका है जिसका नाम सब जादू रखते हैं वो शरीर में बड़े लेकिन उम्र में छोटे रोहित को असीम शक्तिया देता है जिसके बाद वो गजब कर डांस करने लगता है उसकी मसल्स बन जाती है गजब की फाइट करता है जिसके बाद बड़ी ही बेदर्दी से उस एलियन को वापस उसके ग्रह बेच दिया जाता है जिसके बाद एक पार भी नहीं बुलाया है हालां कि जब 2006 में इसका सीक्वल आया तो रोहित अपने पापा के पुराने कम्प्यूटर के थो उससे संपर करने की कोशिश करता है और दूर आसमान में कहीं जादू का स्पेस शिप भी नजर आता है लेकिन उसके बाद इसका थर्ड पार्ट भी आया लेकिन उसमें भी जादू का कोई अता पता नहीं था तो फाइनली इसका फॉर्ट पार्ट आ रहा है फॉर्ट नहीं फॉर्ट और फिर दोनों साथ में लेकर आ रहे हैं राकेश रोशन तो इस बार तो जादू की वापसी होनी चालिए क्योंकि इस बात से ना आप इंकार कर सकते हैं और ना ही राकेश रोशन जी कि कोई मिल गया जब फिल्म आई थी जितना इंपॉर्टेंट रोल घितिक रोशन का था उतना ही इंपॉर्टेंट रोल था जादू का क्योंकि जादू के आने से पहले, हालांकि रितिक रॉशन की बहती एक्टिंग ने सब को बादे रखा था काफी कॉमेडी भी थी फिल्म में, लेकिन जादू के आने के बारी तो फिल्म में मसाला आता है, जब टुिस्ट आता है, तो इतने इंपोर्टेंट रोल को कोई कैसे और जहां इस बार कहा भी जा रहा है कि फिल्म की कहानी में भी राकेश रोशन चेंजिस कर रहे हैं, क्योंकि इन विनों जो कोरोना वाइरस की वज़े से पूरे विश्व भर में तहल का मचा हुआ है, और दुनिया नस्ठ होने तक की बात कह दी गई, तो ऐसे में राकेश इस फिल्म की कहानी में चेंजिस कर रहे हैं, तो वो ये भी चेंजिस कर सकते हैं कि पूरी दुनिया खत्म होने वाली है, और जादू अपने ग्रह से आता है और क्रिश के साथ मिलकर पूरी स्रिष्टी को बचाता है, ये आइडिया काफी एक्साइटिंग रहेगा, या फि इसके बाद जादू आता है और वो क्रिश के साथ मिलकर उन बुरे जादू से पूरी दुनिया को बचाता है, जैसा कि हमने हॉलिवूड फिल्म दा फेंटेस्टिक फोर और क्रांस्फोरमस में देखा था, वो फिल्में भी काफी ब्लॉपबस्टर ही ती, या फिर कुछ ऐ इसा कॉंसेट आज तक किसी फिल्म में भी नहीं लिया गया, हाला कि कार्टूनिस्ट फिल्म में ऐसा देखने को मिला है, जो हाल ही में रिलीस हुई थी दे लॉइन किंग जिसमें शारु खान ने भी वोईसोवर दिया था, तो इस तरह से आप बच्चों का ध्यान भी अप अब कृश को लड़ना होता है, दोड़ना होता है, भागना होता है, कलाबाजया खानी होती है, न जाने कितनी बार उस लबादे से अपना कृश गिरता फिरता बचा होगा दूसरा इतनी गर्मिया पढ़ती है, मुंबई मिली वो अपनी पत्नी नानी प्रियंका के साथ और बच्चे के साथ रहता है, तो उसे यह हुमिडिटी नहीं होगी, प्लीज यार उसकी ड्रेस बदल दीजिए, इतने हमने मार्वल के सूपर हिरो दे के कितनी बहतरी ड्रेस ब राकेश रॉषन ला सकते हैं, और यह भी सभी जानते हैं कि जो भी सूपर हिरो वाली फिल्में बॉलिवूड में बनती हैं, कही न तहीं होलिवूड से प्रेड़ न ली जाती है, तो हमारा यही कहना है कि राकेश रॉषन यह थोड़ा गंभीरता से सोचना कि इस बार आप आपने कमाल ही कर दिया, आप म्यूटेंट लिया है, अब एक्समेन बुल्मरीन का कॉंसिप्ट कहां फिट होता एक सोलो सूपर हीरो वाले काल में, कोशिश करिए कि इसे बैटमेन सिरीज की फिल्मों जैसा बनाएं, जहां बहुत जादा वीजूल एफेक्ट की ज़रूरत बैटमेन सिरीज में क्रिस्टोफर नोलन दे फिल्म में बनाएं, कुछ वैसा वैसा, अगर व्यसकों को नहीं बच्चों को ही टार्गेट करना है, तो हल्क वाले मैनरिजम डाल दो खृष में, आइरन मैन वाले वर लाइनर भी बहुत अच्छे लगेंगे, अब चूंकि श से आप सहमत है और इसमें और क्या अच्छे चेंजिस किये जा सकते हैं स्टोरी को और इंट्रिस्टिंग बनाने के लिए, आपके भी दिमाग में कुछ आइडियास तो जरूर होंगे, तीन-तीन फिल्में इसकी आप भी देख चुके हैं, तो अब क्रिश फोर और क्रिश व काफी समय से पूरी काइनात केवल दो लोगों को मिलाने में लगी हुई है, रेतिक रोसन और दीबका पदुकोर्ण, फैंस इन दो सुपर स्टार को एक साथ देखने के लिए तरस गए हैं, लेकिन आप उनकी मुराद पूरी हो चुकी है, क्योंकि दीबका पदुकोर्ण क् पूरी तरह से टक कर दे सके, इससे पहले क्रिस रीज में प्रिती जिंटा, प्रियंका चौपड़ा और कंगना नराओ दिखाई दे चुकी है, ऐसे में दीबका पदुकोर्ण के साथ फिल्म की स्टार्डम को चार चान लग जाएगा, वहीं दीबका को काफी समय बाद किसी ग्लैमर्स रोल में देखा जाएगा, पहले अफवात ही कि इस फिल्म को संजे गुपता डारेक्शन करेंगे, लेकिन संजे गुपता ने साब कहा है कि मैं केवल इतना ही कह सकता हूँ कि मैं राइटिंग टीम का हिस्सा हूँ, इसके अलावा फिल्म के बारे में जो भी फैस से लाती हैं परिवर्तन, ऐसा कहा जाता है सुपर हीरो के पास दैबियें अत्वा अध्भुत सक्तिया होती हैं, जो लोगों और समाज की भलाई के लिए काम करती हैं, सिनेमा जगत में ये काफी प्रचित है, इने फरिस्ता भी कहा जाता है, इन फरिस्तों को बच्चों से लेकर बड़े तक बहुत पसंद करते हैं, जिसने बुरे लोगों को नहीं, बुराई को जड़ से खत्म करने की कसम खाई थी, वो कोई और नहीं भारत का पहला सुपर हीरो सक्तिमान है, इसके बाद कई सुपर हीरो ने लोगों का दिल जीत लिया, बॉलिवड के सुपर हीर यह भी सिखाता है, यदि हम खुद का आत्मिस्वास बनाए रखे तो मोगैंबो जैसे बुरी सक्तियों को आसानी से हरा सकते हैं, भले हमारे पास सुपर पाउर ना हो, लेकिन अपने भीतर छुपे आत्मिस्वास के पाउर को पहचानना बहुत जोरी है, वैसे भारतिये आतो, आरेमान, फ्लाइंग जट, जूनियर जी, रावन, क्रिस, मिस्टर इंडिया, सक्तिमान, तूफान, इन्हें सबसे ज़्यादा पसंद किया गया है, अगर बाहर के सुपर मैन की बात किया जाये तो जैसे आयरन मैन, स्पाइडर मैन, सुपर मैन, डेर डेविल, बैट म डोरेमोन, जैसे सुपर हीरोज को सबसे ज़्यादा लोगों ने पसंद किया है, यही वज़ा है कि राकेश रोशन, क्रिस फोर का निर्मान करना चाहते हैं, अब वो क्रिस फोर को इंटरनेशनल लेवल की फिल्म बनाना चाहते हैं, इसी लिए इस फिल्म का निर्मान, एव तलाग के बाद भी, रितिक रोशन ने अपनी पत्नी सुजैन खान से रिष्टा क्यों नहीं तोड़ा, नमस्कार दोस्तो, मैं गरिमा सिंग, आपका दिल से स्वागत है, हमारे चैनल, बॉलिग्राद स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में, दोस्तो, ऐसे राजा मॉ कि क्रिश 4 और क्रिश 5 को एक साथ लिखा जा रहा है, और उसे एक साथ बनाकर कुछ अंतराल के बाद रिलीज किया जाएगा, ठीक उसी तरह जैसे बाहु बली पहले भाग को दब बिग निंग और दूसरे को कंक्ल्यूजन के नाम से रिलीज किया गया था, रितिक रोशन पर दूसरे मुंबई में हुए एक कारिक्रम में हाल ही में कहा कि क्रिश 4 की तैयारियां शुरू हो चुकी है, फिल्म के बारे में हालांकि वो कुछ भी कहने से बचते ही नज़र आए, इस बारे में बताते हुए रितिक रोशन ने कहा कुछ नहीं, बताने के लिए अभी ब बने रहते हैं, ऐसा ही कुछ रिष्टा है एक्टर रितिक रोशन और उनकी एक्स वाइफ सुजैन खान के बीच, इन दोनों ने काफी संजीदगी से एक दूसरे से तलाक लिया था, हालांकि रिष्टा कभी खत नहीं हुआ, हाल ही में इस कपल के बीच में कमाल की कैमिस्ट रितिक रोशन अपने पूरे परिवार और एक्स वाइफ सुजैन खान के साथ न्यू यर वेकेशन मनाने के लिए फ्रांस पहुंचे थे, इस दोरान उनके दोनों बच्चे भी साथ दिखाई दिये, इस ट्रिप में उन्होंने आल्स परवत में स्नो स्किंग भी की और काफ मस्ती भी की, वहीं अब सभी इस वेकेशन से लोटाएं हैं, लेकिन मालूम होता है कि सुजैन इस मस्ती को काफी मिस कर रही है, जिसके चलते हाल ही में उन्होंने इस वेकेशन की बेहद शांदार तस्वीरे शेयर की हैं, जिन में वो अपने एक्स पती रितिक रोशन के साथ में कई और लोग भी नजर आ रही हैं, इन तस्वीरों को कैप्शन भी काफी दिल्चस्प है, उन्होंने लिखा है, मौडरन फैमिली, दो बेटे, एक मा और एक पिता, कजिन्स और भाई बहन, ग्रेंड पैरेंट्स, ग्रेंड अंकल आंटी और दो दोस्त, नए रिष्टे और खुशियों से भरा हुआ दिल, इन तस्वीरों के साथ सुजैन ने बेहत खुब सूर्ती से नए साल की शुब का पामनाए दी है, फोटोज की बात करें तो इन में से एक में सुजैन, रितिक और कुछ दोस्तों के साथ किसी बार में दिखाई दे रही हैं, तो एक अन्य में वो एक्स पती के साथ स्नो स्कींग करती नज़र आ रही है, इन तस्वीरों और कैप्शन को देखकर लगता ही न बात करें इनके रिष्टे की, तो सुजैन ने 1st November 2014 में रितिक रोशन से तलाक ले लिया था, इस तलाक के पीछे कोई वज़ा साफ नहीं हो पाई, लेकिन कयास कहीं तरह के लगाए जा रहे थे, उसे दोरान रितिक और कंगना रनौत का विवाद हुआ था, जिसके बाद इ हर मुश्किल समय में सुजैन रितिक के साथ खड़ी नजल आई थी, उन्होंने कई मौकों पर अपने एक्स पती को डिफेंट भी किया था, तो दोस्तों आप कितना एकसाइटेड हैं क्रिश 4 और क्रिश 5 को लेकर नीचे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, कोरोना सिंग, आपका दिल से स्वागत है हमारे चैनल, बॉलिगराद स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में, रितिक रोशन की सूपर हिट सिरीज, क्रिश, फिर से एक बार सुर्ख्यों में आ गई है, वज़ा है, फिल्म में साथ साल पहले दिखाया गया वाइरस, रितिक र वाइरस के आतंक से मरने भी लगते हैं, फिल्म में ये भी दिखाया जाता है कि मुंबई में फैला वाइरस, बायलोजिकल वेपन था और इसे फिल्म में पैसा कमाने के लिए फैलाया गया था, लेकिन इससे पहले की फिल्म का मेल विलिन, यानि की काल इसके एंटी डोड को पेचता, क्रिश के पापा यानि की साइंटिस्ट रोहित इस वाइरस का एंटी डोड बना लेते हैं, और इस तरह मुंबई को इसके कहर से बचा लेते हैं, क्रिश्ट्री उस समय की ब्लॉक बस्टर फिल्म रही थी, और अब भी उसी तरह के हालाद बन चुके हैं, लेकिन सिर्फ इतना है कि ये हमारी जिन्दिगी से जुड़ चुका है, सिर्फ फिल्मी परदे तक सीमित नहीं रह गया, काफी लोग इस बात पर आरोप लगा रहे हैं कि कोरोना वाइरस भी लैब में ही तयार किया गया, एक वाइरस है, जिसे जान बूज कर लैब से लीक किया गय बॉलिवुड के प्रेडूसर्स इस ऑबजेक्ट पर अफ फिल्म बनाने को लेकर भी काफी जादा एकसाइटिड नजर आ रहे हैं, लेकिन अब सवाल ये उठता है कि जिस क्रिश 3 में पहले ही ऐसे मिलते जुलते वाइरस का ट्रैक दिखाया जा चुका है, क्या क्रिश के अगले इंस्टॉल्मेंट में इसी पैटर्न पर कोरोना वाइरस की कहानी शामिल की जाएगी, राकेश रोशन तो काफी लंबे समय से क्रिश 4 के लिए ट्राइ कर रहे हैं, इसकी कहानी पर लगातार काम कर रहे हैं, और अब जो हालात बन चुके हैं, इस लिहास से देखा ज तो क्रिश 4 के सूपर हीरो पर कोरोना वाइरस की कहानी काफी जम सकती है, अगर देखा जाए तो पिछले कुछ अरसे में रितिक रोशन का स्टार्डम भी काफी बढ़ा है, काबिल फिल्म हो चाहे सूपर थर्टी, इन फिल्मों से रितिक रोशन इंडस्ट्री के एक नए स गुस्सा भी है कि कुछ लोग कोरोना वाइरस के नाम पर रितिक रोशन की पहली फिल्म कहोना प्यार है को इन कैश करना चाहते हैं, अब साथ ही ये देखना भी काफी इंट्रेस्टिंग होगा जब कोरोना वाइरस का कहर थमेगा, तब क्या राकेश रोशन क्रिश 4 की कहान में कोरोना वाइरस को शामिल करना चाहिए, अगर इसे शामिल किया जाता है, तो क्या ये फिल्म के लिए प्लस पॉइंट होगा? लेकिन अब उनकी मुराद पूरी हो चुकी है, क्योंकि दीबका पदुकोर क्रिस रीज की अगली हिरोईन होगी, अगर फिल्म में दीबका पदुकोर है तो उस मताबिक रोल भी होना चाहिए, ऐसे में उनके लिए एक दमदार सुपर गल का किरदार लिखा जा रहा है, जो क्रिस की सुपर पाउर को पूरी तरह से टक कर दे सके, इससे पहले क्रिस रीज में प्रिती जिंटा, प्रियंका चौपडा और कंगना नरावत दिखाई दे चुकी है, ऐसे में दीबका पदुकोर के साथ फिल्म की स्टार्डम को चार चान लग जाएगा, वहीं दीबका को काफी समय बाद किसी ग्लैमर्स लोर में देखा जाएगा, पहले अफवात ही कि इस फिल्म को संजे गुपता डारेक्शन करेंगे, लेकिन संजे गुपता ने साब कहाए कि मैं केवल इतना ही कह सकता हूँ कि मैं राइटिंग टीम का हिस्सा हूँ, इसके अलावा फिल्म के इस बारे में जो भी फैसरा लेंगे, वो राकेश रोसन लेंगे, संजे गुपता ने रितिक रोसन के फिल्म काविल का भी डारेक्शन किया था, इस फिल्म में रितिक के साथ यामी गौतम लीड रोल में थे, सुपर हीरो की कहानिया बच्चों में कैसे लाती हैं परिवरतन ऐसा कहा जाता है, सुपर हीरो के पास दैबियें अत्वा अध्भुस सक्तिया होती हैं, जो लोगों और समाज की भलाई के लिए काम करती हैं, सिनेमा जगत में ये काफी प्रचित है, इने फरिस्ता भी कहा जाता है, इन फरिस्तों को बच्चों से लेकर बड़े तक बहुत पसंद करते हैं, जिसने बुरे लोगों को नहीं, बुराई को जड़ से खत्म करने की कसम खाई थी, वो कोई और नहीं भारत का पहला सुपर हीरो सक्तिमान है, इसके बाद कई सुपर हीरो ने लोगों का दिल जीत लिया, बॉलिवुड के सुपर हीरोज में सबसे जादा प हम खुद का आत्मिस्वास बनाए रखें तो मोगैंबो जैसे बुरी सक्तियों को आसानी से हरा सकते हैं, भले हमारे पास सुपर पाउर ना हो, लेकिन अपने भीतर छुपे आत्मिस्वास के पाउर को पहचानना बहुत जोरी है, वैसे भारतिये सुपर हीरो में देखा जा है तो आरेमान, फ्लाइंग जट, जूनियर जी, रावन, क्रिस, मिस्टर इंडिया, सक्तिमान, तूफान, इन्हें सबसे ज़्यादा पसंद किया गया है, अगर बाहर के सुपर मेन की बात किया जाए तो जैसे आइरन मेन, स्पाइडर मेन, सुपर मेन, डेर डेविल, बैट मेन, डोरेमोन, जैसे सुपर हीरोज को सबसे ज़्यादा लोगों ने पसंद किया है, यही वज़ा है कि राकेश रोसन क्रिस्पोर का निर्मान करना चाहते हैं, अब वो क्रिस्पोर को इंटरनेशनल लेवल की फिल्म बनाना चाहते हैं, इसी लिए इस फिल्म का निर्मान, एवेंजर्स, इनमिट्री वार की तरज पर किया जाएगा, माना जा रहा है कि इस साल के अंध तक इस फिल्म का टीजर भी लॉंच कर दिया जाएगा, आज की लिए बस इतना ही, यह वो कुछ भारतिया फिल्मे हैं जो सूपर हीरो के जॉनर में बनी है, दोस्तो अब भाव तर सूपर हीरो वाली मूवीज बन रही हैं, लेकिन अमेरिकी सूपर हीरो फिल्मों से प्रभावित हो कर कोई पहला मुकमल इंडियन सूपर हीरो लाने वाला और कोई नहीं, वो है राकेश रोशन, उन्होंने 2003 में कोई मिलगिया से शुरुवात की थी, और उसके बाद दो फिल्मों के सीक्वल बने, 2006 में क्रिश और 2016 में क्रिश 3, सबसे पहली फिल्म रोहित नाम के एक लड़के की कहानी थी, जो उम्र में तो बड़ा हो जाता है, लेकिन उसका दिमाग बच्चे जैसा ही रहता है, और इस वज़े से उसे सभी लोग परिशान करते हैं, लेकिन ए शक्ति दे के जाने वाले एलियन जादू का रंग भी नीला होता है, इसलिए वो उसका नाम क्रिशन ही रखती है, और अपने पिता की तरह ही उसमें काफी सारी शक्तिया होती है, और जब वो मास्क पहन कर लोगों की मदद करने के लिए उतरता है, तो उसे लोग क्रिश कहत कि अब इन दोनों फिल्मों में आपको क्या देखने को मिलने वाला है सबसे पहले तो फिल्म में नवाजुद्दीन सिद्ध की देखने को मिल सकते हैं कुछ रिपोर्ट्स में ऐसा कहा गया है अगर उनकी कास्टिंग फाइनल है तो अभी ये तैन ही है कि वो किस रोल में नज क्रिश 4 और क्रिश 5 के एक साथ बनने को लेकर एक ठ्योरी ये भी लग रही है कि बीते अपरेल में रिलीज हुई फिल्म एवेंजर इंफिनिटी वार में एक ही कहानी को दो अलग हिस्सों में बांट दिया गया जिसमें पहला हिस्सा आ चुका है और दूसरा आएगा जैसे बाहु बली एक और दो में था आखिर दूसरे हिस्से में होगा क्या इसकी इतनी जादा एकसाइटमेंट थी लोगों में कि बाहु बली टू ने पहली फिल्म के इतनी बड़ी रिकॉर्ड तोड कमाई को भी छोटा कर दिया था और सेम ऐसा ही एवेंजर इंफिनिटी वार क सकते हैं इन्होंने ही क्रिस 3 में कंगना के केरेदार काया के कपड़े डिजाइन किये थे जो रबर लेक्टेक्स से बनाए गए थे इन दोनों फिल्मों के स्टन्ट और स्पेशल इफेक्ट्स के लिए इंटरनेशनल क्रू को बुलाए जाएगा अब देखना होगा कि राके जिन्टा और प्रेंग का चोपड़ा जैसी फीमेल लीड रही है अब कहानी क्रिश के बेटे से शुरू होगी तो उसके लिए किसी नई हिरोईन को जरू लाया जाएगा क्रिश 4 की रिलीज डेट की घोशना भी राकेश रोशन ने कर दी है वो 2020 के क्रिसमस पर इसकी टीम में हनी इरानी, रोबिन भट, राकेश रोशन, सचिन भॉमिक, संजय मासूम और आकर्श खुराना जैसे लोग रहे हैं लेकिन इस बार स्टोरी, स्क्रीन प्ले और डायलोग्स किसके होंगे अभी ये कुछ नहीं पता बॉलिवुड के इकलोते सूपर हिट सूपर हीरो से इश्क कौन लड़ाएगा? कौन सा सूपर हीरो है एक्ट्रेस के लिए पनौती और इस सूपर हीरो की हिरोईन बनने के लिए कौन सी एक्ट्रेस लगाएगी अपने करियर को दाओ पर? नमस्कार दोस्तों मैं गरिमा सिंग और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल बॉलिक्राद स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में दोस्तों हिंदी सिनेमा में जकी शौफ से लेकर टाइगर शौफ तक के बीच तमाम एक्ट्रेस ने सूपर हीरो बनने की कोशिश की पर सूपर हीट रहा तो बस एक सूपर हीरो यानि की क्रिश पर इसकी हिरोईन फिल्म कोई मिल गया से शुरू हुआ सूपर हीरो क्रिशन का सफर अब सिरीज की चौथी फिल्म तक आप पहुंचा है प्रितिक रोशन स्टारर इस फ्रेंचाइजी की चौथी फिल्म क्रिश फोर 2020 में क्रिसमस के मौके पर रिलीस की जाएगी लेकिन यहां मुद्दा ये उटता है कि बॉलिवुड की एक्ट्रिस के बीच कौन बनेगी क्रिश की हिरोईन दरसल पूरे मुकाबले का पैच ये है कि जो भी एक्ट्रिस अब तक क्रिश की हिरोईन बनी है उसकी परसनल या प्रोफेशनल लाइफ में भूचाल जरूर आया है पिछली फिल्म में प्रिया बनी प्रियंका चौपडा मा बन चुकी थी लिहाजा उनके अब हिरोईन बनने के चांस नहीं है लेकिन ट्रैट पंडित बता रहे हैं कि इस बार क्रिश की हिरोईन बनने के लिए दिपिका पादुकोन का नाम रेस में सबसे आगे है लेकिन कैट्रीना भी है कॉम्पिटीशन में क्रिश फोर के ऐलान की सबसे ज़्यादा खुशी इस फ्रेंचाइजी के डाइ हार्ड फैंस को हो रही है डॉक्टर संजे महरा से शुरू हुई ये कहानी उनके बेटे रोहित से लेकर उसके बेटे कृष्ना तक होते हुए अब क oynay की फिल्मकी कहानी अब 4 पीडी से शुरू होगी जी हाँ पिछली फिल्म यानि कि क्रिश 3 में क्रिशना और प्रिया ने अपने बेटे का नाम उसके बाबा के नाम पर रोहित महरा ही रखा था तमाम प्रेडूसर्स ने सूपर हीरो फिल्म में बनाने की कोशिश की लेकिन दूसरा कोई सूपर हीरो बॉलिवुड के शोकीनों का दिल नहीं जीत पाया है। सूपर हीरो सिरीज की आखरी फ्लॉफ फिल्म रही टाइगर श्रॉफ की फ्लाइंग जट। दिल्चस बात तो ये है कि टाइगर के पिता यानी की जैकी श्रॉफ ने ही बॉलिवुड में सूपर हीरो सिनेमा की शुरुवात की थी फिल्म शिवा का इंसाफ से जोकी देश में बनी पहली हिंदी 3D फिल्म भी थी। 2008 में गोल्डी बहल ने अभिशेक बच्चन को लेकर एक सूपर हीरो द्रोन गड़ने की कोशिश की थी पर 60 करोड रुपे खर्श करके भी बॉक्स ओफिस पर फिल्म ताश के पत्तों की तरह भी खर गई। इसके बाद शारुखान ने करीब 150 करोड रुपे खर्श करके खुद सूपर हीरो बनने की कोशिश की फिल्म रावन में। फिल्म का बॉक्स ओफिस पर हर्श क्या रहा इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि इसके डिरेक्टर यानि की अनुवफ सिना के साथ 5 साल तक कोई बड़ा एक्टर काम करने को तैयार नहीं हुआ जिसके बाद वो नए चहरे के साथ अपनी फिल्म तुम बिन का सीक्वल लेकर आए और वही माना जा रहा है कि क्रिश फोर को इस बार बाहुबली की तरज पर शूट किया जाएगा तो जाहिर से बात है कि लोगों को फिल्म से उम्मीदे काफी जादा है और राकेश रोशन ने भी कहा है कि वो फैंस को कुछ नया देना चाहते हैं कुछ इंट्रेस्टिंग देना चाहते हैं जिसके लिए रितिक रोशन अपने बच्चों से भी सीख रहे हैं जी हां उन्होंने बताया था कि वो अपने बच्चों से वीडियो केम्स के जरिये विल्लेंस कैसे हो सकते उनके बारे में नॉलिज ले रहे हैं क्योंकि ये भी माना जा रहा है कि इस बार क्रिश्वोर में रितिक रोशन विलन और हीरो दोनों का रोल खुद ही प्ले करने वाले हैं और दोस्तों अगर ये सच में होता है तो ये फिल्म काफी इंट्रेस्टिंग होने वाली है दोस्तों इन दिनों आने वाली कई बड़ी फिल्मों को लेकर जबर्दस चरजा चल रहे हैं इन्ही फिल्मों में से एक है वितिक रोशन की आने वाली फिल्म क्रिश्वोर राकेश रोशन आजकल तेजी से क्रिश फोर की स्क्रिप पर काम कर रहे हैं हाल ही में खबर थी कि फिल्म में प्रियंका चोपरा और केट्रीना कैफ में से कोई एक या फिर दोनों ही फिल्म की लीर हिरोईन के तोर पर फाइनल हो सकती है इसके बाद खुद राकेश रोशन ने क्रिश फोर की स्टार कास्ट को लेकर जबरदस खुलासा किया है निर्माता और निर्देशक राकेश रोशन ने बताया कि क्रिश में प्रियंका चोपरा के साथ काम करना काफी मज़ेदार रहा उन्होंने ये confirm किया है कि प्रियंका क्रिश फोर्ड में भी जरूर होंगी हालांकि उन्होंने ये भी कहा है कि अभी मैं ये नहीं कह सकता हूँ कि फिल्म में उनका रोल कितना लंबा होगा राकेश रोशन ने पहले ही प्रियंका को याद करते हुए बताया कि जब वो प्रियंका के साथ क्रिश में काम कर रहे थे तब उन्हें नहीं लगा था कि वो इंटरनेशनल स्टार बन जाएंगी लेकिन उन्हें ये ज़रूर लगा था कि बॉलेवुड की नमबर वन हिरोईन हमेशा रहेंगी बता दे कि हाल ही में खबर आई थी कि राकेश रोशन या तो क्रिश फोर को दो पार्ट में बनाने की सोच रहे हैं या फिर वो एक साथ दो स्क्रिप्ट पर काम कर रहे हैं जिन में से एक होगी क्रिश फोर और दूसरी होगी क्रिश फाइफ माना जा रहा है कि दोनों फिल्मों की शूटिंग साथ ही साथ होगी और इसे एक साल के अंतर में ही रिलीज किया जाएगा यानि की दो हजार बीस और दो हजार एक स्रितिक रोशन के क्रिश थमाके के साथ पक्का होगा दोस्तों बताया जा रहा है कि ये फिल्म अब तक की सबसे बड़ी एक्शन फिल्म होगी तो चलिए इसी बात पर जानते हैं क्रिश फोर से जुड़ी कुछ बेहत दिल्चस्प बाते दोस्तों सबसे पहला सवाल है कि आइडिया कैसे आया सूत्रों की माने तो राकेश रोशन को क्रिश फोर का आइडिया तब आया जब उन्हें उनकी पत्नी ने भगवान गनेश की एक तस्वीर दिखाई जहां भगवान गनेश ने क्रिश वाली मास्क पहने थी दोस्तों वहीं इस बार एक्शन और भी धमाकेदार होने वाले हैं जिहां फिल्म में एक्शन सीन्स कोरियोग्राफ करने के लिए हॉलिवूड एक्शन डारेक्टर्स को लाया जाएगा एक्शन के मामले में फिल्म अलग स्थर पर जाएगी ऐसा निर्माताओं का मानना है दोस्तों वहीं सूपर हीट फ्रेंचाइजी क्रिश क्रिश 3 दोनों ही फिल्में सूपर हीट रही है और कमाई के मामले में बॉक्स ओफिस पर धमाका किया है लिहाज़ा क्रिश 4 को और भी बड़े स्थर पर तयार किया जा रहा है दोस्तों वहीं राकेश रोशन ने कहा था कि उनकी फिल्म में बॉलिवूड की A-List हिरोईन होगी और हिरोईन का किरदार काफी दमदार होगा हाला कि निर्देशक ने अभी नाम बाहर नहीं किया है बता दे रितिक फिल्म में न्यू कमर को चाते है हाला कि इस फिल्म में प्रियंका का नाम फाइनल हो चुका है दोस्तो क्रिश फ्रेंचाइजी के निर्देशक राकेश रोशन का मानना है कि फिलहाल भारत में लोग फीमेल सूपर हीरो की फिल्म नहीं देखेंगे और इसी कारण से वो क्रिश फोर को हिरोईन केंदरित फिल्म नहीं बना सकते क्योंकि फैंस को वो पसंद नहीं आएगी दोस्तो वहीं इस बार विलन भी दमदार होने वाला है जहां सूत्रों की माने तो फिल्म के विलन का जैसा किरदार लिखा गया है उसमें नवाज परफेक्ट बैठते हैं राकेश रोशन और फिल्म की बाकी टीम चाहती है कि विलन का किरदार कोई दमदार एक्टर ही निभाए और ऐसे में सभी की उम्मीदे नवाज उद्दीन सिद्धी की पर आकर ठीकी है दोस्तों वहीं अगर बात करें क्रिश 4 की रिलीज डेट की तो निर्देशक राकेश रोशन ने रितिक की बहु प्रतिक्षित फिल्म और सूपर हिट फ्रेंचाइज की चोथी फिल्म क्रिश 4 की रिलीज डेट गोशना कर दी है फिल्म साल 2020 के क्रिस्मस पर रिलीज होने वाली है दोस्तों वहीं बात आई डबल धमाका जिहां हाल ही में खबर आई थी कि राकेश रोशन या तो क्रिश 4 को दो पार्ट में बनाने की सोच रहे हैं या फिर वो एक साथ दो स्क्रिप्ट पर काम कर रहे हैं जिन में से एक होगी क्रिश 4 और दूसरी होगी क्रिश 5 माना जा रहा है कि दोनों फिल्मों की शूटिंग साथ ही साथ होगी तो उस्तों वहीं दो दो एक्ट्रिस का भी नाम सामने आ रहा है जिहां इस फिल्म में दो एक्ट्रिस का नाम एक साथ नज़र आ रहा था क्रिश 4 में दो एक्ट्रिसेस स्क्रीन शेयर करती नजर आएंगी माना जा रहा है कि प्रियंका के अलावा इस फिल्म में केट्रीना भी नजर आ सकती है हाला कि अभी इसे लेकर कुछ डिसाइड नहीं हुआ है दोस्तों वहीं सबसे बड़ी एक्शन फिल्म बनने वाली है जिहां फिल्म क्रिश सबसे ज़्यादा कमाने वाली एक्शन फिल्मों में शामिल है और क्रिश 4 और क्रिश 5 भी ऐसा ही करेगी माना ये भी जा रहा है कि बड़े बजट पर तयार की जा रही ये फिल्म अब तक की सबसे तगडी एक्शन फिल्म होने वाली है तो उस्तों वहीं अगर विलन की बात करें तो पिछली बार क्रिश के विलन थे विवे कोब रोए लेकिन इस बार क्रिश की स्टार कास्ट अभी से धमाके कर रही है पर माना जा रहा है कि क्रिश 4 के विलन के लिए नवाजद दीन सिद्धी को अप्रोच किया गया है और उन्होंने हाँ भी कर दी है दोस्तो गौर तलब है कि नवाजुद्दीन सिद्धी की इससे पहले भी सल्मान खान को किक और बजरंगे भायजान में खा चुके हैं दोस्तो कृष्ट 3 2013 की बॉलीवुड की सूपर हीरो कृष्णा की विज्ञान कल्पना फिल्म है फिल्म के निर्माता निर्देशक राकेश रोशन है फिल्म कोई मिल गया 2003 के नायक रोहित और कृष्ट 2006 के सूपर नायक कृष्णा की कहानी को आगे बढ़ाती है इसकी दोनों पूर फिल्मों ने अच्छी सफलता प्राप की थी फिल्म को पहले 3D प्रारूप में जारी करना तै किया था हालांकि समय की कमी के कारण इसे 3D में रुपांतरित किये बिना राकेश रोशन ने बाद में पुस्टी की कि फिल्म को केवल 2D में ही जारी किया जाएगा फिल्म विश्वर में 1 नवेंबर 2013 को जारी की गई क्रिश 3 को समालोचकों से सकरात्मक समिक्षाय मिली है फिल्म में रृतिक रोशन ने च्रिपल रोल अदा किया था और फिल्म ने 240 करोड 50 लाग का कारोबार किया था पिछली फिल्म में आपने देखा सिध्धान तार्य को हडाकर क्रिश अपने पापा रोहित महरा को उसकी कैट से चुड़ा कर घर ले जाता है इस फिल्म की कहानी यहीं से शुरू होती है क्रिश यानी क्रिश महरा अब अपनी दुनिया में लोट आया है जहां वो अपनी खुबसूरत पत्नी प्रिया महरा के साथ बहुत खुश है रोहित भी अब अपने बेटे बहु के साथ रहे कर अपने प्रियोग जारी रखे हुए है प्रिया एक न्यूस चैनल में एंकर है और क्रिशना किसी नोकरी पर टिक ही नहीं पाता क्रिश हर उस जगे मोजूद हो जाता है जहां किसी मुसीबत में फसे इनसान को उसकी जरूरत है भले ही इसके लिए उसे नोकरी से ही गायब क्यों ना होना पड़े और यही वज़़े है कि हर नोकरी पर वो चन्दिन ही टिक पाता है प्रिया को क्रिश की असलियत मालूम है यही वज़़े है कि उसके हर कदम पर उसका साथ देती है दूसरे और काल दुनिया से इनसानों को खत्म करने की नापाक साजिश रच रहा है काल ने अपने डिने और जानवरों के डिने से ऐसे अमाना बनाए है जो उसकी तरह सोचते हैं और उसके इशारों पर चलते है इनी में काया यानि कंगना रनावत भी शामिल है जो काल से मिली शक्तियों के चलते पल भर में अपना रूप बदल सकती है काल दुनिया को तबहा करने के लिए एक ऐसा वाइरस तयार करता है जो इनसानों को मिटाने के मकसद से तयार करवाया गया है काल के बनाए एमानव इस वाइरस को मुंबई में फैलाते हैं जहां रोहित महरा और क्रिश इस वाइरस की तोड़ खोजने में काम्याब होते हैं काल के इशारे पर काम करने वाली काया और उसके बनाए एमानव रोहित महरा और क्रिश को मारने मुंबई पहुच जाते हैं दोस्तो खबरे थी कि इस फ्रेंचाइजी का अगला भाग क्रिश फोर जल्द ही बनने वाला है लेकिन अब खबर है कि पिता बेटे की जोड़ी में कुछ क्रिएटिव को लेकर मतभेद है इसलिए ये भाग बनने में देरी हो रही है दोस्तो सूत्र के मताबिक रितिक अपने पिता की सलान नहीं ले रहे है रितिक के कुछ अलग विचार है कि कैसे स्क्रिप्ट होनी चाहिए और किस तरह की कास्ट इसमें काम करनी चाहिए रितिक एक अच्छे अभिनेता के रूप में सामने आये है और आज के सीनेमा को वो बहतर समझते है वे अपने निर्देशक पिता से चाहते हैं कि वो इस पार कुछ समझदारी वाली फिल्म बनाए जोसे देखकर दर्शक समझ पाए साथी कास्टिंग को लेकर भी उनके बीच काफी मतभेच चल रहा है दोस्तो क्रिश 4 को बाहुबली की तरश पर इसलिए बनाया जा रहा है क्योंकि जब से बाहुबली रिलीज हुई है हर फिल्म निर्माता बाहुबली को एक आइकन के रूप में देखते आ रहे हैं और इसलिए हर फिल्म मेकर चाहता है कि उसकी फिल्म बाहुबली की तरह भव्य हो। इसलिए राकेश रोशन बाहुबली वाला फॉर्मुला अपना रहे हैं। वो क्रिश 4 और क्रिश 5 दोनों को एक साथ शूट करेंगे। लेकिन क्रिश 4 को वो पहले रिलीज करेंगे। बाहुबली जैसा भव्य सेट क्रिश 4 और क्रिश 5 के लिए बनाया जाएगा। जैसा कि हमारे इंडियन मैथलोजी में हमारे बजरंग बली यानि की हनुमान जी पहले सूपर हीरो हैं। हनुमान के केरेक्चर को ही केंदर में रफकर आज तक सूपर हीरो की कल्पना की गई है। परंतु इस बार लोड गनेशा के सूपर नैचुरल पावर का एडपटेशन क्रिश 4 और क्रिश 5 में किया जाएगा। ऐसा गुप्त सूत्रो का मानना है। परंतु अभी तक फिल्म मेकर्स ने इस फिल्म की स्टोरी को रिविल नहीं किया है। लेकिन माना जा रहा है कि ये फिल्म भारत की सबसे बड़ी सूपर हीरो वाली फिल्म बनने जा रही है। ये वही फिल्म है जिसने फिल्म इंडस्ट्री को हॉलिवूट लेवल पर लाकर खड़ा कर दिया रितिक रोशन एक ऐसे एक्टर है जो सिर्फ अभीने के लिए ही नहीं बलकि डांस के साथ साथ सुपर क्यूट स्टाइलिस्ट हीरो के रूप में जाने जाते हैं अगर मीडिया रिपोर्ट्स की बात मानें तो कहा जा रहा है कि ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर 2000 करोड का बिजनिस कर लेगी और अब बॉलिवूट की गरिमा भी हॉलिवूट के सूपर नैच्रल फिल्मों जैसी हो गई है इसलिए क्रिश 4 और क्रिश 5 को लेकर कोहराम मचा हुआ है आप लोगों को फिल्म का कितना बेसबरी से इंतजार है और आपके अकॉर्डिंग क्रिश की हिरोईन कौन होनी चाहिए अपना जवाब मुझे कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले और देखते रहे हमारा चैनल बॉलिग्राद स्टूडियोज क्रिश 4 की शूटिंग में क्यूं हो रही है देरी और कबसे शुरू होगी फिल्म की शूटिंग नमस्कार दोस्तो मैं गरिमा सिंग और आप सभी का दिल से स्वागत है हमारे चैनल बॉलिग्राद स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में दोस्तो बॉलिवूड अभिनेता रितिक रोशन ने कहा कि वो जल्द ही सूपर हीरो पर आधारित फिल्म क्रिश की चौथी कड़ी पर काम शुरू करने वाले हैं इस फिल्म की पहली कड़ी कोई मिल गया थी जिसका निर्देशन उनके पिता राकेश रोशन ने 2003 में किया था इसके बाद 2006 में क्रिश और 2013 में क्रिश 3 आई रितिक रोशन ने 2017 में सूपर हीरो पर आधारित इस फिल्म की अगली कड़ी बनाने का फैसला किया हाल ही वार फिल्म में नजर आये अभिनेता रितिक रोशन ने कहा कि वो इस फिल्म की कड़ी को लेकर काफी जादा उतसाहित है जिसे उनके पिता की खराब सेहत की वज़े से टाल दिया गया था आपको बता दें कि रितिक रोशन ने PTI भाशा से कहा फिल्म वार के बाद मैं अपने पिता के साथ बैठूंगा और सभी के साथ मिलकर क्रिश 4 पर दोबारा काम शुरू करेंगे पापा की सेहत के मद्दे नजर हमने इससे थोड़ा किनारा कर लिया था लेकिन अब वो बहतर हैं हम इस पर एक बार फिर काम शुरू करेंगे क्लोते सूपर हिट सूपर हीरो से इश्क कौन लड़ाएगा कौन सा सूपर हीरो है एक्ट्रिस के लिए पनौती और इस सूपर हीरो की हिरोईन बनने के लिए कौन सी एक्ट्रिस लगाएगी अपने करियर को दाओ पर नमस्कार दोस्तों मैं गरिमा सिंग और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल बॉलिक्राद स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में दोस्तों हिंदी सिनेमा में जकी श्रॉफ से लेकर टाइगर श्रॉफ तक के बीच तमाम एक्टरस ने सूपर हीरो बनने की कोशिश की पर सूपर हीट रहा तो बस एक सूपर हीरो यानि की क्रिश पर इसकी हीरोईन फिल्म कोई मिल गया से शुरू हुआ सूपर हीरो क्रिशन का सफर अब सिरीज की चौथी फिल्म तक आप पहुंचा है प्रितिक रोशन स्टार इस फ्रेंचाइजी की चौथी फिल्म क्रिश फोर 2020 में क्रिसमस के मौके पर रिलीस की जाएगी लेकिन यहां मुद्दा ये उठता है कि बॉलिवुड की एक्ट्रेस के बीच कौन बनेगी क्रिश की हिरोईन दरसल पूरे मुकाबले का पैच ये है कि जो भी एक्ट्रेस अब तक क्रिश की हिरोईन बनी है उसकी परसनल या प्रोफेशनल लाइफ में भूचाल जरूर आया है पिछली फिल्म में प्रिया बनी प्रियंका चौपडा मा बन चुकी थी लिहाजा उनके अब हिरोईन बनने के चांस नहीं है लेकिन ट्रेट पंडित बता रहे हैं कि इस बार क्रिश की हिरोईन बनने के लिए दिपिका पादुकोन का नाम रेस में सबसे आगे है लेकिन केट्रीना भी है कॉम्पिटीशन में क्रिश फोर के ऐलान की सबसे ज़्यादा खुशी इस फ्रेंचाइजी के डाइ हार्ड फैंस को हो रही है डॉक्टर संजे महरा से शुरू हुई ये कहानी उनके बेटे रोहित से लेकर उसके बेटे क्रिशना तक होते हुए अब क्रिशना के बेटे रोहित तक आ पहुँची है यानि की फिल्म की कहानी अब चौथी पीडी से शुरू होगी जी हाँ पिछली फिल्म याने की क्रिश 3 में क्रिशना और प्रिया ने अपने बेटे का नाम उसके बाबा के नाम पर रोहित महरा ही रखा था क्रिश 4 के रिलीज होने के वक्त ये फ्रेंचाइजी 15 साल का सफर तै कर लेगी 2003 में रिलीज हुई कोई मिल गया से लेकर अब तक क्रिश की सफलता को कैश कराने के लिए तमाम प्रेड्यूसर्स ने सूपर हीरो फिल्में बनाने की कोशिश की लेकिन दूसरा कोई सूपर हीरो बॉलिवुड के शोकीनों का दिल नहीं जीत पाया है सूपर हीरो सिरीज की आखरी फ्लॉफ फिल्म रही टाइगर श्रॉफ की फ्लाइंग जट दिल्चस बात तो ये है कि टाइगर के पिता यानी की जैकी श्रॉफ ने ही बॉलिवुड में सूपर हीरो सिनेमा की शुरुवात की थी फिल्म शिवा का इंसाफ से जोकी देश में बनी पहली हिंदी 3D फिल्म भी थी 2008 में गोल्डी बहल ने अभिशेक बच्चन को लेकर एक सूपर हीरो द्रोन गड़ने की कोशिश की थी पर 60 करोड रुपे खर्च करके भी बॉक्स ओफिस पर फिल्म ताश के पत्तों की तरह भी खर गई इसके बाद शारुख खान ने करीब 150 करोड रुपे खर्च करके खुद सूपर हीरो बनने की कोशिश की फिल्म रावन में फिल्म का बॉक्स ओफिस पर हर्श क्या रहा इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि इसके डिरेक्टर यानि कि अनुवफ सिना के साथ 5 साल तक कोई बड़ा एक्टर काम करने को तैयार नहीं हुआ जिसके बाद वो नए चेहरे के साथ अपनी फिल्म तुम बिन का सीक्वल लेकर आए और वही माना जा रहा है कि क्रिश 4 को इस बार बाहुबली की तरज पर शूट किया जाएगा तो जाहिर से बात है कि लोगों को फिल्म से उम्मीदे काफी जादा है और राकेश रोशन ने भी कहा है कि वो फैन्स को कुछ नया देना चाहते हैं कुछ इं प्रिश 4 में रितिक रोशन विलेन और हीरो दोनों का रोल खुद ही प्ले करने वाले हैं और दोस्तों अगर यह सच में होता है तो यह फिल्म काफी इंट्रेस्टिंग होने वाली है दोस्तों इन दिनों आने वाली कई बड़ी फिल्मों को लेकर जबर्दस चरजा चल रहे इन्ही फिल्मों में से एक है यह वितिक रोशन की आने वाली फिल्म क्रिश फॉर्ड राकेश हнегоसन आज कलतेजी से क्रिश फॉर की स्क्रिप्ड पर काम कर रहे हैं । हाल ही में ख़बर थी कि फिल्म में प्रियंका चोप्रा और केट्रीना कैफ में से कोई एक या फिर दोनों ही फिल्म की लीर हिरोईन के तोर पर फाइनल हो सकती है इसके बाद खुद राकेश रोशन ने क्रिश पूर की स्टार कास्ट को लेकर जबर्दस खुलासा किया है निर्माता और निर्देशक राकेश रोशन ने बताया कि क्रिश में प्रियंका राकेश रोशन ने पहले ही प्रियंका को याद करते हुए बताया कि जब वो प्रियंका के साथ क्रिश में काम कर रहे थे तब उन्हें नहीं लगा था कि वो इंटरनेशनल स्टार बन जाएंगी लेकिन उन्हें ये जरूर लगा था कि बॉलेवूड की नंबर वन हिरोईन ह नादे की हाल ही में खबर आई थी कि राकेश रोशन या तो क्रिश 4 को दो पार्ट में बनाने की सोच रहे हैं या फिर वो एक साथ दो स्कृप्ट पर काम कर रहे हैं जिनमें से एक होगी क्रिश 4 और दूसरी होगी क्रिश 5 माना जा रहा है कि दोनों फिल्मों की साथ ही साथ होगी और इसे एक साल के अंतर में ही रिलीज किया जाएगा यानि कि 2020 और 2021 के स्रितिक रोशन के कृष्ण नमाके के साथ पक्का होगा दोस्तों बताया जा रहा है कि यह फिल्म अब तत की सबसे बड़ी एक्शन फिल्म होगी तो चलिए इसी बात पर जानते हैं कुछ बेहत दिल्चस्प बाते दोस्तों सबसे पहला सवाल है कि आइडिया कैसे आया सूत्रों की माने तो राकेश रोशन को कृष्ण 4 का आइडिया तब आया जब उन्हें उनकी पत्नी ने भगवान गनेश की एक तस्वीर दिखाई जहां भगवान गनेश ने कृष्ण मास्क पहनी थी दोस्तों वहीं इस बार एक्षन और भी धमाकेदार होने वाले हैं जी हां फिल्म में एक्षन सीन्स कॉरियोग्राफ करने के लिए हॉलिवोड एक्षन डायरेक्टर को लाया जाएगा एक्षन के मामले में फिल्म अलग स्तर पर जाएगी ऐसा निर्माताओ का मानना है दोस्तों वहीं सूपर हिट फ्रेंचाइजी क्रिश क्रिश 3 दोनों ही फिल्में सूपर हिट रही हैं और कमाई के मामले में बॉक्स ओफिस पर धमाका किया है लिहाजा क्रिश 4 को और भी बड़े स्थर पर तयार किया जा रहा है दोस्तों वहीं राकेश शोशन ने चाहते हैं आला कि इस फिल्म में प्रियंका का नाम फाइनल हो चुका है दोस्तों क्रिश फ्रेंचाइजी के निर्देशक राकेश रोशन का मानना है कि फिलहाल भारत में लोग फीमेल सूपर हीरो की फिल्म नहीं देखेंगे और इसी कारण से वो क्रिश फोर को हीरोईन राकेश रोशन और फिल्म की बाकी टीम चाहती है कि विलेन का किरदार कोई दमदार एक्टर ही निभाए और ऐसे में सभी की उम्मीदें नवाजुत दीन सिद्धी की पर आकर ठीकी है दोस्तों वहीं अगर बात करें क्रिश फोर की रिलीज डेट की तो निर्देशक राके 2020 के क्रिस्मस पर रिलीज होने वाली है दोस्तों वहीं बात आई डबल धमाका जिहां हाल ही में खबर आई थी कि राकेश रोशन या तो क्रिश फोर को दो पार्ट में बनाने की सोच रहे हैं या फिर वो एक साथ दो स्क्रिप पर काम कर रहे हैं जिन में से एक होगी क्रिश और दूसरी होगी क्रिश फाइफ माना जा रहा है कि दोनों फिल्मों की शूटिंग साथ ही साथ होगी दोस्तों वहीं दो दो एक्ट्रिस का भी नाम सामने आ रहा है जिहां इस फिल्म में दो एक्ट्रिस का नाम एक साथ नज़र आ रहा था क्रिश फोर में दो एक्ट्रिस फिल्म बणने वाली है इलम फिल्म क्रिश सबसे चला कमाने वाली action फिल्मों में शामिल है और क्रिश फॉर कर्ष वाइव भी ऐसा ही करेगी माना ये भी जा रहा है कि बड़े बज़ट पर तयार की जा रही एफ GROTHER अब तक की सबसे तगड़ी action दिन सिद्धिकी को अप्रोच किया गया है और उन्होंने हां भी कर दी है दोस्तों गौर तलब है कि नवाजुद्दीन सिद्धिकी इससे पहले भी सल्मान खान को किक और बजरंगे भायजान में खा चुके हैं दोस्तों कृष्ट 3 2013 की बॉलिवुड की सूपर हीरो कृष्णा की विज्ञान कलपना फिल्म है फिल्म के निर्माता निर्देशक राकेश रोशन है फिल्म कोई मिल गया 2003 के नायक रोहित और कृष्ट 2006 के सूपर नायक क्रिश्णा की कहानी को आगे बढ़ाती है इसकी दोनो पूर फिल्मों ने अच्छी सफलता प्राप की थी फिल्म को पहले 3D प्रारूप में जारी करना तै किया था हाला कि समय की कमी के कारण इसे 3D में रुपांतरित किये बिना राकेश रोशन ने बाद में पुस्टी की कि फिल्म को केवल 2D में ही जारी किया जाएगा फिल्म विश्वर में 1 नवेंबर 2013 को जारी की गई क्रिश 3 को समालोचकों से सकरात्मक समिक्षाय मिली हैं फिल्म में रृतिक रोशन ने ट्रिपल रोल अदा किया था और फिल्म ने 240 करोड 50 लाग का कारोबार किया था पिछली फिल्म में आपने देखा सिध्धान तार्य को हराकर क्रिश अपने पापा रोहित महरा को उसकी कैट से चुड़ाकर घर ले जाता है इस फिल्म की कहानी यहीं से शुरू होती है क्रिश यानी क्रिश महरा अब अपनी दुनिया में लोट आया है जहां वो अपनी खुबसूरत पत्नी प्रिया महरा के साथ बहुत खुश है रोहि में फसे इंसान को उसकी जरूरत है भले ही इसके लिए उसे नोकरी से ही गायब क्यों ना होना पड़े और यही वज़ा है कि हर नोकरी पर वो चन्द दिन ही टिक पाता है प्रिया को कृष्ट की असलियत मालूम है यही वज़ा है कि उसके हर कदम पर उसका साथ देती है दूस के इशारों पर चलते हैं इनी में काया यानि कंगना रनावत भी शामिल है जो काल से मिली शक्तियों के चलते पल भर में अपना रूप बदल सकती है काल दुनिया को तबहा करने के लिए एक ऐसा वाइरस तयार करता है जो इंसानों को मिटाने के मकसद से तयार करवाया गया काल के बनाए एमानव इस वाइरस को मुंबई में फैलाते हैं जहां रोहित महरा और क्रिश इस वाइरस की तोड़ खोजने में काम्याब होते हैं काल के इशारे पर काम करने वाली काया और उसके बनाए एमानव रोहित महरा और क्रिश को मारने मुंबई पहुँच जाते हैं दोस्तो सूत्र के मताबिक रितिक अपने पिता की सला नहीं ले रहे हैं रितिक के कुछ अलग विचार है कि कैसे स्क्रिप्ट होनी चाहिए और किस तरह की कास्ट इसमें काम करनी चाहिए रितिक एक अच्छे अभिनेता के रूप में सामने आये है और आज के सीनेमा को वो बहतर समझते हैं वे अपने निर्देशक पिता से चाहते हैं कि वो इस पार कुछ समझदारी वाली फिल्म बनाएं जोसे देखकर दर्शक समझ पाएं साथी कास्टिंग को लेकर भी उनके बीच काफी मतभेद चल रहा है दोस्तो क्रिश 4 को बाहुबली की तरश पर इसलिए बनाया जा रहा है क्योंकि जब से बाहुबली रिलीज हुई है हर फिल्म निर्माता बाहुबली को एक आइकन के रूप में देखते आ रहे हैं और इसलिए हर फिल्म मेकर चाहता है कि उसकी फिल्म बाहुबली की तरह भव्य हो। इसलिए राकेश रोशन बाहुबली वाला फॉर्मुला अपना रहे हैं। वो क्रिश 4 और क्रिश 5 दोनों को एक साथ शूट करेंगे। लेकिन क्रिश 4 को वो पहले रिलीज करेंगे। बाहुबली जैसा भव्य सेट क्रिश 4 और क्रिश 5 के लिए बनाया जाएगा। जैसा कि हमारे इंडियन मैथलोजी में हमारे बजरंग बली यानि की हनुमान जी पहले सूपर हीरो हैं। हनुमान के केरेक्टर को ही केंदर में रखकर आज तक सूपर हीरो की कल्पना की गई है। परंतु इस बार लोड गनेशा के सूपर नैचुरल पावर का एडपटेशन क्रिश 4 और क्रिश 5 में किया जाएगा। ऐसा गुप्त सूत्रो का मानना है। परंतु अभी तक फिल्म मेकर्स ने इस फिल्म की स्टोरी को रिविल नहीं किया है। लेकिन माना जा रहा है कि ये फिल्म भारत की सबसे बड़ी सूपर हीरो वाली फिल्म बनने जा रही है। ये वही फिल्म है जिसने फिल्म इंडस्ट्री को हॉलिवूट लेवल पर लाकर खड़ा कर दिया रितिक रोशन एक ऐसे एक्टर है जो सिर्फ अभीने के लिए ही नहीं बलकि डांस के साथ साथ सूपर क्यूट स्टाइलिस्ट हीरो के रूप में जाने जाते हैं अगर मीडिया रिपोर्ट्स की बात माने तो कहा जा रहा है कि ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर दो हसार करोड का बिजनिस कर लेगी और अब बॉलिवूट की गरिमा भी हॉलिवूट के सूपर नैच्रल फिल्मों जैसी हो गई है इसलिए क्रिश 4 और क्रिश 5 को लेकर कोहराम मचा हुआ है क्रिश 4 क्रिश फिल्म की 4th installment है और क्रिश फिल्म का पहला पार था कोई मिल गया कोई मिल गया एक इंडिन साइंस फिक्षन फिल्म थी जिसे डारेक्ट किया था राकेश रोशन ने और उस फिल्म में राकेश रोशन का एक कैमियो रोल भी था कोई मिल गया बॉलिवुड की पहली साइंस फिक्षन फिल्म थी और इसके सीक्वल है क्रिश और क्रिश 3 गनेश चतूर्थी के सीजन के दौरान भगवान गनेश की मूर्ती को क्रिश के रूप में तयार देखकर फिल्म में का राकेश रोशन इंस्पायर्ड हुए और फिर से सूपर हिट क्रिश फिल्म की फ्रेंचाइजी को रिवाइव करने के लिए तयार हुए रितिक रोशन ने ट्वीट करके बड़ी एनाउस्मेंट की गनपतीज ब्लैसिंग फॉर क्रिश 4 और ट्वीट के साथ एक इमेज भी शेयर की जो कि लौर्ड गनेशा की थी क्रिश के रूप में और ये इमेज शोशल मीडिया में ट्रेंड में था सवाल ये है कि क्या गनेशा का भी कुल कैमियो होगा क्रिश 4 में या नहीं डिरेक्टर राकेश रोशन ने कहा है कि क्रिश 4 में वी एफेक्श और एक्शन सिक्वेंसिस का हैवी डोस देखने को मिलेगा सूत्रों से पता चला है कि अभी तक आई फिल्म्स जैसे कि बाहु बली, 2.0, टाइगर्स जिंदा है इन सभी फिल्म्स के बज़र्ट को क्रिश 4 पार कर जाएगी सूत्रों की माने तो फिल्म्स के एक्शन सिक्वेंसिस के लिए राकेश रोशन ने इंटेन नैशनल डिरेक्टर हायर किये हैं अभी हाली में आए सभी फिल्म्स जैसे कि बाहु बली, बाहु बली, दा कंक्लूजन, 2.0, इन सभी फिल्मों में जबरदस्ट व्यफेक्स यूज़ किये गए हैं और राकेश रोशन का भी यही कहना है कि इस बार क्रिश 4 में व्यफेक्स का लेवल अब करना है सूतरों की माने तो क्रिश 4 में रितिक रोशन, हीरो के साथ साथ विलेन का भी रोल निभा सकते हैं सूतरों से बता चला है कि रितिक, यिन और येंग, मिन्स की पॉजिटिव और नेगिटिव दोनों रोल को एक्स्प्लोर करना चाते हैं ये कनफर्म न्यूज नहीं है, ये एक स्पेक्यूलेटिड न्यूज है सूतरों की माने तो इस फिल्म में क्रिश के अलावा जूनियर क्रिश भी दिख सकते हैं फिल्म की एक्टरेस अभी फाइनल नहीं हो ही, अब देखना ये है कि क्रिश 4 में कौन सी हीरोई होगी माना जाता है कि प्रियंका हो सकती है, लेकिन प्रियंका कभी भी रिप्लेश हो सकती है और उनकी जगा दीपी का पादुकोन ले सकती है क्रिश 4, 2018 के लास्ट में रिलीज होगी, अभी रितिक बिजी है अपने फिल्म सूपर 30 में जिसको डिरेक्ट किया विकास भेलने और ये एक बायोपिक फिल्म है सूपर 30 एक इंडियन एजुकेशनल प्रोगाम है जो कि पटना बिहार इंडिया में है अंडर दा बैनर आफ रामानुजा स्कूल आफ मैथमेटिक्स और ये 2002 में इस्टैबलिश हुआ था आनंद कुमार हर साल 30 बचे सेलेक्ट करते हैं समाच के आर्थिक रूप से पिछड़ वर्की फैमिली में से और उनको ट्रेन करते हैं IIT के एक्जाम्स के लिए और हर साल वहां के 30 के 30 बचे सेलेक्ट होते हैं IIT में टाइंस मैजजीन ने मैथमेटिशन आनंद कुमार सूपा 30 को सेलेक्ट किया है Best of Asia 2000 में नियूजविग मैजजीन ने मैथमेटिशन आनंद कुमार की सूपा 30 को दुनिया के चार्ज सबसे बल इंस्टिट्ईूट में शामिल किया है आनंद कुमार मौलाना अब्दुलकलाम अजाद सिक्षा पुरसकार से सम्मानित किये गए हैं नौवंबर 2010 में क्रिश वोर की रिलीज डेट क्रिशमस के टाइम रखी गई है और डेट को लेके फिल्म काफी चर्चे में है माना जाता कि एक बार फिर से शारुक और रितिक के फिल्म में आमने सामने आ सकती है जैसे कि काबिल और रईस की डेट क्लैश हुई थी लेकिन एक इंटर्व्यू में राकेश वोशन ने कहा कि नहीं इस बार ऐसा नहीं होगा काबिल के टाइम मेरा मूर नहीं था शिफ्ट करने का और मैंने बहुत पहले ही फिल्म काबिल की डेट एनाउंस की थी बट शारुक ने सेम डेट रखी तो इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता एक इंटर्व्यू में पूछा गया कि अगर शारुक रिक्वेस्ट करते तो क्या आप रिलीज डेट शिफ्ट कर लेते राकेश वोशन ने कहा कि I don't budge my रिलीज डेट मतलब कि मैं अपने रिलीज डेट नहीं चेंज करता कहोना प्यार है 14 जैनुवरी को रिलीज हो रही थी और आमिर खान की मेला साथ जैनुवरी को रिलीज हो रही थी और शारुक खान की फ़र भी दिल है हिंदुस्तान 21 जैनुवरी को अनिल कपूर की फिल्म पूपार 4 फरवरी को आ रही थी इसे distributor ने suggest किया कि मैं मेरे फिल्म को move कर दूँ क्योंकि रितिक निव एक्टर है उन distributor ने फिल्म को छोड दिया क्योंकि मैंने अपने release date की तारिक नहीं बदली रोशन ने कहा कि शारुक मेरे बड़े बेटे जैसे हैं जिनने मैंने King Uncle, Khoyla और Karan Arjun जैसे फिल्मों में ब्रेक दिया I don't think कि वो कुछ भी unethical काम करेंगे I don't know कि सारुक ने eventually ये date क्यों decide किया था हम आपको एक बाद फिर से याद दिला दे कि कोई मिल गया में लीट रोल में थे Pretty Jinta का रोल सबसे पहले एश्वरे राय बच्चन को आफ़र हुआ था लेकिन उन्होंने मना कर दिया उसके बाद ये फिल्म Pretty Jinta को दी गई फिल्म 8 अगस 2003 में रिलीज हुई थी फिल्म की शूटिंग कसोल, नैनिता, भीमता और कैनेडा में हुआ था कोई मिल गया ने बहुत से आवर्ड रेसिव की हैं जैसे कि National Film Fair Award for Best Film, Other Social Issues, Net Film Festival in Denmark और भी बहुत से 2003 के सारे रिकोर्स कोई मिल गया फिल्म के डिरेक्टर और एक्टर्स को मिले हैं जैसे कि Best Director, Best Actor, Film Fair Award, IFA Award, Screen Award और भी बहुत से Chris Film की Third Story में, Chris 3 का काल तो सबको याद होगा ही उस रोल को निभाया था विवेक ओबिरोई ने काल के कोश्टुम का वेड था 28 किलो और Chris 3 में सबसे महंगा कोश्टुम काल का था काल का रोल सबसे पहले अजी देववन और शारु खान को ओफर किया गया था और जब उन्होंने मना कर दिया तो बाद में ये रोल विवेक ओबिरोई को दिया गया Chris 3 में कंगना रनाउट ने रबर लेटेक सूट पहना है पूरी फिल्म में और उस ड्रेस को तयार करने में 45 दिन लगे आफ्टर एक्सपेरिमेंट विट 25 स्केचिस कंगना ने फिल्म के लिए 4 किलो वेट लूज किया और डेली दो घंटे लगते थे कॉस्ट्यूम को परफेक्टली फिट होने में Chris 3 के बाद कंगना और रितिक मीडिया में चाय वे थे अपने रिलेशन्स की वज़े से माना जाता है कि Chris 3 के सेट पे रितिक रोशन को कंगना रनाउट से प्यार हो गया था और आगे भी पर्श्यू किया था और इस बात को पब्लिकली करने के लिए रितिक ने मना किया था कंगना को रितिक और सुजैन के डिवार्स के बाद सुत्रों से पता चला कि रितिक ने कंगना को पैरिस में प्रपोज किया था तो हज़ा चौदम में फिल्म बैंग बैंग के शूटिंग के वक्त खबर आई थी कि रितिक कंगना को इग्नोर कर रहे हैं और खबर ये भी आयते कि फिल्म की लीडिंग लेडी कैटरीना के साथ नजदी क्या बढ़ाई जा रही है कई रिपोर्टर्स के मुताबिक कंगना ने जब लाइफ में आगे बढ़ना शुरू किया तो रितिक उन्हें परिशान करते थे तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही आने वाले इंट्रेस्टिंग फिल्मों के इंट्रेस्टिंग फैट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करे प्रेस दा बेल आइकन फोर मोर अपडेट्स और नोटिफिकेशन क्यों एक्साइटिड है क्रिश फोर को लेकर रितिक रोशन और कौन है दुनिया का असली बैटमैन हलो दोस्तो बॉली ग्राद स्टूडियो से मैं हूं सानिया सेफी आपके सामने एक नई विजियो के साथ दोस्तो रितिक रोशन को तो सभी जानते हैं क्रिश के लिए और अब तो उनकी अगली फिल्म इस सीरीज की आने वाली है क्रिश फोर तो इस फिल्म को लेकर रितिक रोशन बहुत ही ज्यादा एक्साइटिड है उनका कहना है क्रिश फोर और फाइब की शूटिंग क्योंकि एक साथ हो रही है और इस फिल्म की कहानी कुछ ऐसी होने वाली है कि पूरी दुनिया देखेगी कि इंडिया का जो सूपर हीरो है क्रिश वो क्या क्या करने के काबिल है सूपर हीरोज के बारे में सभी जानते हो डी सी और मार्वल्स ने दुनिया को बहुत सारे सूपर हीरोज निये है लेकिन इंडिया से अभी तक जादा सूपर हीरोज निकल कर नहीं आए है जो आए है वो जादा चले नहीं है तो सबसे जादा जो इंडियन सूपर हीरो जो चला है वो क्रिश ही है और बच्चा-बच्चा क्रिश का दिवाना है क्रिश को बहुत सारी तारीफे मिली हैं और इस फिल्म सीरीज की अभी तक तीन पार्ट आ चुके हैं जो फर्स था कोई मिल गया उसके बाद ये आए हैं तो अब इस सीरीज का जो फोर्ट और फिफ्ट पार्ट आएंगे उनका कहना है रितिक रोशन का कि इन पार्ट में कुछ ऐसा होने वाला है जो आज तक लोग एक्सपेक्ट ही रह करते हैं क्रिश सीरीज से वो बहुत जादा एक्साइटेड है इस फिल्म को लेकर और फिल्म के कोई स्टोरी ना रिवील करते हुए वो एक सस्पेंस बनाते हुए कहते हैं कि जब लोग इस फिल्म को देखेंगे तो मुझे यकीन है कि लोगों को ये फिल्म बहुत पसंद आएगी और इंटरनाशनल लेवल पर इस फिल्म को बहुत अच्छा रिकगनीशन मिलने वाला है जो पहले की फिल्मों को मिला है उससे कहीं जादा इस फिल्म को लोग पसंद करेंगे तो देखते हैं आखिर क्या होने वाला है इस फिल्म में ऐसा जिसको लेकर रितिक रोशन इतने ज्यादा एक्साइटेड़ है तो चलो दोस्तों आज मैं आपको रियल लाइफ सूपर हीरो से मिलवाती हूँ सूपर हीरो के बारे में सभी जानते हैं कि एक सूपर हीरो कौन होता है, क्या करता है, किस तरह की जिन्दगी जीता है और बच्चा बच्चा वाकिफ है जब भी आप सूपरहेडो का नाम लोग ने था ओतो अपनी रियल लाइफ भी सूपरहेडो की तरह जी रहे हैं, जैसे कि DC का बैटमेन, सब वाकिफ है DC के बैटमेन से, कि किस तरह की उसकी लाइफ है, और वो गौथम सिटी के लिए एक मसीहा है, क्योंकि वो अपने शेहर से जो क्राइम की बंदगी है, उसको साफ करने के लिए निकल चुका है, और जो भी लोग क्राइम करते हैं, उसके शेहर में, वो उनको सबक सिखा देता है, ठीक ऐसा ही एक इनसान है, रश्या की मॉस्को सिटी से, रश्या की जो कापिटल है मॉस्को से, जो कि निकल चुका है, बिलकुल ही बैटमेन की जो रहा है, उसकी दिखाई हुई रहा पर अपने शेहर को साफ करने के लि रातों में घाली रात में भी और दिन में भी नजर आता हो but most specifically रात में वो ये काम करता है जाता है और अपने उसके जो शहर में जो ड्रुग का काम कर रहे हैं रेप केस जो होते हैं और रॉबरी वगएर जिस तरह कभी क्राइब होता है उन सब को इससे डील करता है लेकन मेज 2016 की जून में जब एक टेक्सी ड्राइवर ने रात के वक्त तक्रीबन देखा था कि कोई इंसान केप पहन कर और मास्क लगा कर एक बिल्टिंग से भारा रहा है तो उस्ते पॉरण के फॉरण अपना कैमरा निकाला और विडियो बना ली विडियो जादा लमीन ही आपाई था चोटा सोस में ही है कि बिल्टिंग से वह इक इंसान केप और उसमें निकल रहा है और जमीन पर एक बॉब फेकता है विल्कुछ सूपर हीरो स्टाइल में जिस तरह से हम मुवीज और टीवी से सीरियल्स और में देखते हैं कि सूपर हीरो मास्क उसमें आ रहा है अपना काम किया जमीन पर बॉब फेका और गाया फिक वैसे ही यह रियल लाइफ सो बैटमेन है मौस्को का वो भी ऐसे ही करता है तो उस वीडियो में कैप्चुर हुआ है कि वो निकलता हुआ रहा है और जमीन पर एक बॉब फेकता है और गाया तो टेक्सी ड्राइवर ने पुलिस ड चीखने की भी आवाज सुनी थी लेकिन बाद में मालूम चला कि यह बिल्डिंग दरसल ड्रग्स का अड़ा बना हुआ था तो इसने वही पर अटैक किया था तो इसने जो टेक्सी ड्राइवर था उसने पुलिस ऑफिसर्स को उस बैटमेन के बारे में बताया और उसकी जो बातों को क्लियर करने के लिए रीपर ने अपने खुद के एक ट्वीटर अकाउंट से ट्वीट करकर लोगों को अपने बारे में जानकारी दी तो इसने अपने ट्वीटर अकाउंट से लिखा कि हमारे देश में हमारे शहर में बहुत सारे बहुत जादा क्राइम बढ़ च कुछ भी कुछ भी कर रहे हैं और हर तरफ गंदगी फैल गई है मैं यह नहीं कह रहा कि जो हमारा पुलीस डिपार्टमेंट है और जो लो है वो अपना काम सही से नहीं कर रहा है सब अपना काम सही से कर गए हैं लेकिन मैं as a citizen of mosk को अपने तरफ से step ले रहा चाता हूं बाहर छोड़े आता था ताकि आगे का काम सारा पुलीस कर दे तो मतलब वो कोई लॉबी ब्रेक नहीं कर रहा हुता था पुलीस की हेल्प ही कर रहा था तो इस चीज को देखते हैं उसमें पूरा डिकलेर किया था कि मैं किसी के काम में टांग नहीं अडा रहा हूं मैं बस अपना काम कर रहा हूं तो उसकी इस बात से लोग भी इतने जादा इंस्पायर हुए और पुलीस डेपार्टमेंट भी मतलब उसके साथ कोपरेट करने उसमें उसने बोला कि अगर आपको ऐसे शतरह के चीजश हो रही है अeron01 के बारे में पता है जो इस अब कर रहे हैं तो आप मुझे बता सकते हैं था कि मेरी थोड़ी से आप भी हल्प कर सकें तो लोगों ने उसकी इस चीज़ को बहुत पॉजिटिव ले लिया था और सार काफी वक्त तो उसने ऐसा किया लेकर कुछ टाइब बाद उसको रिलाइज हुआ कि वह अकेले असब नहीं हैंगल कर सकता क्योंकि ड्रग्स की दुनिया का अलगी लेवल होता है और लोग जब खड़े हो जाए ना क्योंकि इतने बड़े बड़े लोग इसमें जुड़े वे अब बड़े लेकर आप मेरी टीम करना चाहते हैं तो यह थी कहानी मौस्को के बैटमें की जो कि अब इतना ज्यादा एक्टिव नहीं है जो कि उस वक्त था क्योंकि वही दिक्कत आगी कि उसको काफी ज्यादा हर्ट वगयरा हो गया था तो काम को कर रहा है लेकिन इतना ज सारे लोग हैं जो सूपर हीरो से इंस्पायर हो कर रियल लाइफ में सूपर हीरो का काम कर रहे हैं और ऐसी बहुत से कहानिया मैं आपके सामने लाने वाली हूँ आपको एक कहानी कैसे लगी बता से थे हैं आप नीचे कॉमेंट सेक्शन में और अगर आपको पता है किसी ऐस सूपर हीरो के बारे में तो आप भी बता सकते हैं देखते रहें ये बॉली ग्राद स्टूडियोस को मैं हुसानिया सैफी जल मिलते हैं एक नई विजियो के साथ लेकिन तब तब फ्यार बढ़ते रहें कि नमस्कार दोस्तों मैं हूँ गरिमा सिंग और आप सभी का स्वागत है पॉलिवूड अपडेट्स में दोस्तों शरुखान की फिल्म जीरो और मल्यालम सोपरस्टार यश की फिल्म केजिएफ ने सिनेमा घरों में दस दिन पूरे कर लिए है और जहाँ दस दिनों पहले दोनों फिल्म में पूरी जोर शोर के साथ रिलीज हुई थी तो वहीं अब एक फिल्म फ्लॉप हो चुकी है तो वहीं दूसरी फिल्म सूपर हिट जी हाँ इस रेस में शारुक खान फ्लॉप रहे है तो वहीं KGF हिंदी अभी भी बॉक्स ओफिस पर एवरेज से उपर का कलेक्शन कर रही है दोस्तो KGF हिंदी ने 10 दिनों में लगबख 27 करोड की कमाई कर ली है जबकि शारुक खान की जीरो 21 करोड की ओपनिंग के बाद भी अब तक 96 करोड तक ही पहुँच पाई है दोस्तो Zero 4380 स्क्रीन पर रिलीज हुई थी लेकिन दर्शकों ने फिल्म को बुरी तरह से नकार दिया है और आपको बताना चाहेंगे कि दूसरे विकेंड यानि की रविवार को जहां Zero ने 1 करोड 55 लाग का कलेक्शन किया तो दोस्तों वही KGF ने 2 करोड 10 लाग का कलेक्शन कर लिया है और दोस्तों इन सभी आकडों से साफ है कि अब साउथ की फिल्म भी Zero से आगे निकल चकी है वही रोहिशेटी के सिंभा बॉक्स ओफिस पर इतना ताबर तोर प्रदर्शन दे रही है कि आने वाले 2-3 दिनों में Zero के पास स्क्रीन ही नहीं बचेंगी दोस्तों आनदिल रोई के निर्देशन में बनी फिल्म Zero बॉक्स ओफिस पर पूरी तरह से धरशाई रही है दोस्तों वही राकेश रोशन और रितिक रोशन अपनी सबसे बड़ी फ्रेंचाइजी फिल्म क्रिश के अगले पार्ट की तयारी में जुटे हुए है क्रिश फोर की कहानियों पर लगातार काम चल रहा है और अब खबर है कि फिल्म की हिरोईन के लिए क्रिटे सैनन अपना नाम फाइनल करवाने की पूरी तरह से कोशिश कर रही है दोस्तों पिछले कुछ दिनों में दूसरी बार क्रिटी राकेश रोशन के ऑफिस में दिखाई दी और हिरोईन जो भी होगी उस पर अपना आखरी फैसला रितिक रोशन ही देंगे दोस्तो हाला के खबर ये भी है कि क्रिश फॉर की लीड हिरोईन बनने के लिए कई एक्ट्रिसेस मेहनत कर रही है जहां राकेश रोशन जी हर उस हिरोईन से मिल रहे हैं जो फिल्म में रितिक के अपॉजिट काम करना चाहती है फिल्म की हिरोईन का फैसला फिलहाल तो नहीं हो रहा है अभी फिल्म की स्क्रिप्ट पर तेजी से काम चल रहा है और अगर बात करी क्रिति सैनन की तो बॉलिवुड में उनका सफर काफी दिल्चस्प रहा है हीरो पंती में टाइगर शोफ के अपॉजिट डेब्यू करने के बाद क्रिति सैनन अक्षे कुमार की सिंगेज ब्लिंग करने वाली थी लेकिन उन्हें रोहिष शेटी की दिलवाले ओफर हुई और क्रिति ने अक्षे की फिल्म छोड़ दी दोस्तो इसके बाद क्रिति सैनन को सलमान खान की सुल्तान ओफर हुई लेकिन यश्राज फिल्म्स उन्हें यश्राज टैलेंट के कॉंट्रेक्ट के तहत बांधना चाहता था जहां हर नया स्टार यश्राज के साथ तीन फिल्में करता है और क्रेते सैनन ने साफ मना करते हुए ये सपस्ट भी किया कि वो नया टैलेंट नहीं है दोस्तो इसके बाद शुशान सिंग राशपूत के साथ उनका राब्दा रोमान्स ढूब गया लेकिन क्रेते सैनन बरेली की बर्फी के साथ एक बार फिर परदे पर चमकी दोस्तो फिलहाल उनकी अरजुन पटियाला रिलीज होने को तयार है और फिलहाल वो कार्ति कार्डियन के साथ दिनेश विजान की लुका छुपी कर रही है तो दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही बॉलिवूड से जुड़ी कोई भी जानकारी के लिए आप मुझे कॉमेंट सेक्षिन में सवाल कर सकते हैं लाइक और शेयर करना बिलकुल न भूले और देखते रहे हमारा चैनल बॉलिग्राद स्टोडियोज प्रूल रूल भूलिगी जोश सेक्षिन बॉलिग बॉलिग्राद सेक्षिन सुपरिस्टार रितिक रोसन की मोस्ट अमेटिड फिल्म क्रिस पोर और क्रिस फाइब को क्यों बनाया जा रहा है बाहवली की तर्च पर और इन दोनों फिल्मों की कहानी किस देवता की जीवन पर अधारिक है मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉली गराज की जलियारे में आज मैं बात करने जा रहा हूँ क्रिस फोर और क्रिस फाइब के बारे में राकेश रोसन बहुत ही समझात और बुद्ध जीदी अभनेता और डारेक्टर और इनका हसात हमेशा इनके भाई राजेश रोसन देखें उनका म्यूजिक जो है न कमाल का होता है आखिर बात करते हैं कि रितिक रोसन को राकेश रोसन ने किस प्रकार से लॉंच किया जो रातो रात एक सुपाइश्टार बन गई रितिक रोसन की पहले फिल्म थी कहो ना प्यार है यह फिल्म जब रिलीज हुई थी तो बॉक्स आफिस के सारे रिकार तोड़ दिया थी और इस फिल्म ने सबसे ज़्यादा आवार्ड जीते थे उसके बाद रितिक का कैरियर धीरे धीरे गिरने लगए जिसके कारण राकेश रोसन बहुत इनकी थे अब वो सोचने लगे कि अपने बेटे का कैरियर कैसे बनाया जाए क्योंकि इनकी बेटे को घेर रहे थे इंडस्टी के तीन खान यानि की आमिर खान और शारुक खान और सल्मान खान सब राकेश रोसन की दिमाच में एक बहुत अच्छा आइडिया है क्यों ना मैं अपने बेटे को सुपर नेच्छलर पावर से यो एक ऐसा हीरो सब के सामने प्रसूट करूँ जो लोगों को अच्छा लगे वेसे हमारे यहां सुपर नेच्छल पावर यानि कि अिस सुपर हिरो की कहानिया बहुत पहले सहीं बिद्माद्भाइबे अगर आप हिस्ट्री की बात करें तो हमारे यहां सुपर हिरो सबसे पहला सुपर हिरो कौन था बजरंग बली, हनुमान जी जिन्हों ने अपनी पूँच से लंका जला दी सबसे पहला सूपर हीरो हनुमान जी को माना जाता है वैसे हमारे देश के जिसने भी देवी देवता हैं सभी में सूपर हीरो वाली सक्तियां पाई जाती है और उसके बाद सॱ्पर हीरो वाली इमेज अगर किसी ने देखती है तो वो है कृश्न कनहया अगर कृश्न लीला को जहां से देखें उनके बच्पन की जितनी भी लीलाये हैं वो सब किसी सुपर हीरो से कब ले हैmos और उसके बाद अगर किसी देवताओं में ये सारी सक्टियां पाई जाती है तो हमारे भोले संकर के सुपुत्र जड़ेश जी है जिन्होंने बच्पन में ऐसी ऐसी लीलाएं रची हैं कि जिन्हें देख करके आप सिर्फ हसे रहें अब राकेश लोसन का मन गड़ेश को देख करके उनके लड़ों को नहीं उनकी लीला को देख करके उनको लगा क्यों ना गड़ेश की लीलाओं को लेकर के एक फिल्म बनाई जाए तो ही उनके मन में ये ख्याल आया कि अगर हम गरेस की कहानियों को Chris Four और Chris Five में डाल देते हैं तो हमारा भारती समाज अपने आप इस भारती सिनेमा से कनेक्ट हो जाएगा क्योंकि हमारे लीत रिवाच और हमारी परंपराओं में आज भी हमारे भगवान मौजूद हैं हमारे रग रग में बसे हुए हैं इसलिए राकेश रोसन ने गड़ेश को आधार बना कर क्रिस फोर रोस्विस फाइप की कहानी लिखना शुरू कर दिया है अब उनका मानना है कि जिस प्रकार से गड़ेश ने राक्षशों और बुराईयों के खिलाफ एक मुहीब छेली की क्रिस में क्रिस बनकर क्रिस फोर और क्रिस फाइप में आएगा उन बुराईयों का नास करेगा और सबसे ज़्यादा बड़ी बात तो यह है इस फिल्म की जादू जादू फिर से आवापस आने वाला उस जादू के जरिये ही रितिक रोसन को यह आभास होगा कि उनके अउजूद है यानि कि जिस प्रकार से हनुमान जी को पता ही नहीं था कि उनके पास बहुत सारी शक्तियां थे उसी प्रकार से क्रिस फोर में रितिक रोसन को पता ही नहीं होगा उनके पास इतनी सारी सक्षियां वैसे अगर बात किया जाए ये जो रितिक रोसन की ये जो फिल्में है कोई भी लगया क्रिस और क्रिश्टू ये सारी फिल्में हीट क्यों नहीं है इसके हीट होने के पीछे बहुत बड़ी वज़ा है इसकी स्टारकास और इसकी कहानी और इसका म्योजिक जैसे कि कोई मिल गया देखा जाए कोई मिल गया में इतने बड़े-बड़े कलाकार थे उनका उन फिल्म में होना ही अपने आप में फिल्म को हीट बना देता है जैसे कि रेखा रेखा कौन नहीं जानता रेखा कि अदाओं से कौन परफाबित नहीं है जब रेखा ने अमिताब बच्चन को बांध लिया था तो हम किसी हैं हमारे दर्सक क्या है फिर उनकी एक फिलिम में थे भाई नसरुदीन साह उनका अबने को इतना लाजवाब है क्यों लोग कहते हैं कि नसरुदीन साहप अपने रुए से अबने करते हैं नाजवाब वाफ और सबसे बड़ी बात है कि हमारे सुन्दरी ने साथ दिया था प्रियंका चौपड़ा आज कल जो विदेशों में एक विदेशी के साथ रन्वेलिया खेलती है वैसे देखा जाए तो राकेश रोशन की जो भी फिल्में बनी है वो सारी बॉक्स आफिस पर सुपहिक रही है चाहे वो करन अरजुन हो या फिर जूली रही हो या फिर क्रिस हो या फिर कोई मिल गया हो क्योंकि राकेश रोशन के अंदर एक समझदारी है वो दिमाग के साथ साथ दिल का भी प्रयोग करते हैं क्योंकि हमारा देश जो है न वो बहुत इमोशनल है तो राकेश रोशन को ये बहुत अच्छी तरह से पता है कि अगर फिल्म की कहानी में इमोशन्स को डाला जाए और रिष्टों को एहलियत दिया जाए तो फिल्म जरूर्व बॉक्स आफिस पर भमाल मचाएगे यही कारन है कि क्रिस और कोई मिल गया में बाप बेटे के रिष्टों को दिखाया है कि किस प्रकार एक बेटा अपने बाप के लिए सब कुछ कर सकता और माा और बेटे के प्रेम को दिखाया गया है कि एक माँ अपने बेटे के लिए क्या क्या नहीं कर सकती है कितना कश्छ जिल्की है और हमेशा एक माँ को उसका बेटा छोटा ही लगता है कितना ही बड़ा क्यों ना हो जाए यही कारफ भूकी अगर आप फिल्म को देखेंगे तो आप पाएंगे कि भारतिय संस्क्रिटी में जो रिष्टों के लेकर इंपॉर्टन्स दी गई है वो सारी चीजें आपको राकेश रोसन की इन फिल्मों में आपको देखने को मिनेगे आईए हम बात करते हैं कि क्रिस फोर और क्रिस फाइप में ऐसा क्या करने जा रहे हैं राकेश रोसन सबसे पहली बात इन दोनों फिल्मों को हॉलिवूड लेवल का बनाया जा रहा है और दूसरी बात जिस प्रकार से बाहँ वली की दोनों स्रीज को एक साथ सूट किया गया था उसी प्रकार से क्रिस फोर और क्रिस फाइप को सूट किया जाएगा अब देखना ये दिल्चस्प होगा कि इन दोनों फिल्मों में क्या किर्टी सिनन को लिया जाएगा या फिर किसी तीसरी हिरोईन को कास लिया जाएगा और सबसे बड़ा प्रस्म जो सब की जेहन में खलबली पैदा कर रहा है वो है भाई हमारे भाई नमाजुदीन सिद्ध की फिल्मी गलियारों में ये परिचर्चा है इस बार इन दोनों फिल्मों के मुख बिलन होंगे नमाजुदीन सिद्ध की नमाज जब भी परदे पर आते हैं तो लाजवाब अभने करते हैं नमाज की आप कोई उत्रम उठा करके देखीजिए कहीं से वो अभने में किसी से कम है जबकि नमाजुदीन सिद्ध की में अपने कैरियर में बहुत संघर्थ किया है गार्ट तक की नोकरी की हैं पहले वो छोटे छोटे रोल करते थी उन्होंने खुद अपने इंट्रवी में इस सीद को सोविकारा है कि देखें बॉले बुड में ऐसे नहीं आया आपा सकते हैं अगर आपको अपना स्थान बनाना है तो आपको संघर्थ करना ही पड़ेगा उन्होंने हमेशा कर्म को इंपोर्टेंस दिया है और साथ ही एक बहुत बहुत करारा जवाब दिया है कि देखें अगर आप में टैलेंट है तो आपको किसी स्टार का बेटा या किसी स्टार का भाई होनी कोई जोड़ देंगे और उन्होंने इसको प्रूब किया है कि टैलेंट किसी की रोकने से रोक नहीं सकता और कभी न कभी उस बीज की तरह पिर्थवी को फारते हुए उपर निकलेगा और से फाल होंगे और हरा बरा होगा और दूसरों को जीवन देगा वही नाजोदीन सिद्ध की ने किया अपने अभने स्टाइली थे अगर आप उनकी माजी फिल्म देखे या कोई विल्म देखे उन्होंने एक इंटेंस अब ने किया उनका संबाद बोलने का तरीका अगर आप किक देखेंगे तो उन्होंने सलमान खान को भी तीछे छोड़ दिया वैसे नवाज तो नवाज लेकिन सबसे बड़ी बात है कि इस बार रितिक रोसन क्रिस फोर और क्रिस फाइप में ऐसा नया क्या करेंगे इस बार रितिक रोसन क्रिस फोर और क्रिस फाइप में देखक के जर्वे बहुत सांदार इस्टन्ट स्पीन देने वाले हैं और इन दोनों फिल्मों का जो क्लाइमेक्स है न वो लाजबाब होगा मैं तो ये कहता हूँ कि जब क्रिस्पोर रिलीज होगी न तो लोग पागल हो जाएंगे भाई कल ही क्रिस्पाइब रिलीज कर दो क्योंकि राकेश रोसन एकदम बैड़ गए हैं उस कहानी को लेकर के जो कहानी लोगों के दिलोक में बहुत सदियों से बसी हुई है वो फिर से इतिहास के पन्नों को पलटना चाहते हैं फिर से दिखाना चाहते हैं कि इतिहास की बातें आज भी जिन्दा हैं अगर आप ध्यान से अपने इतिहास को अपने संस्किती को पढ़ेंगे तो आपके पास कहानियों की कमी नहीं होगे आपको बाहत जाकने की जरूत नहीं है आपको विदेसी फिल्मों का रिमेक बनाने की जरूत नहीं है हमारे पास आरेडी बहुत सारी कहानिया हैं जिन पर बहुत अच्छी फिल्में बनाई जा सकती है और इसका सीधा जवाब है रितिक रोसन की फिल्म कोई मिल गया वैसे यह सब कमाल राकेश रोसन का ही है क्योंकि ज़्यादा तर राकेश रोसन की द्वारा देशित फिल्में ही रितिक रोसन की ही त्हूइं है बाकी तब किल्मों उतने कमाल नहीं कर फाएं पदा नहीं जबकि रितिक रोसन बहुत तैलेंट अब नेता अभी उनकी आने वाली जो फिल्म है वह तुपरढ़िश है जोकिुशिक लुक को देखकर यह लगता है कि खुप कमाल कभने किया है वह से मुझे रृदिक रिवास्टन की सबसेटीशन लगती है गुजारे उन्हों मिल्दे किया, हुआ कंमाल का मैजये करती किया है तुद कहता हूं जो गुजारिस फिल्म है इसको जिसका नेर्देशन स》सरद्my कुछ करनेवाल सक्ट को या हर फिल्म देखने वाले दर्षख को उस फिल्म को गौढ़ से देखना लाख कि रिटिक ने क्या अभिने किया हुआ है वैसी फिल्म हमारे देश में बंती ही नहीं और इसलिए भी बंती कि हमारे यहां वैसे दर्सक नहीं है वैसे छोड़िये कोई नहीं अगर आप पास समय मिले तो एक बार मेरी गुजारिस है या आप गुजारिस फिल्म जरूर देखे आप वैसे मेरा मानना है कि क्रिस 4 और क्रिस 5 जब भी बॉक्स ऑफिस पर आएगी वह धमाल ही मटाइगी जैसे बाउबली और बाउबली टू ने मताया था मैरा तो यहीं मानना है कि क्रिस 4 और के 5 बाउबली 2 करिकार तोड़ देगी और दंगल को भी पीछे करतेगी क्योंकि इन दोनों फिल्मों के लिए अभी से ही राकिश रोसन पूरी तरह से तैयारी करने इसलिए इसकी सूटिंग में देरी हो रही है लेकिन कुछ कुछ चीजों के लेकर के धीरे धीरी इनकी भोस्वाएं शुरू हो गई है अब चलिए देखते हैं इस फिल्म की सूटिंग कब शुरु होती है वैसे आपका क्या नवान है जब इस दोनों फिल्में रिल्ईज होंगी तो बॉक्स ऑफिस पक कतनी करोर तक का बिजनिस करते हैं मेरा तो मानना है जिए दोनों फिल्में आराम से अगर मिला दिया जाए तो 2,000 करोर का बिनेश्ट तो आसानी से कर लेंगी उसकी पिस्षी रीजन है इसमें जो जो भी स्टार को साइन किया जा रहा है हर स्टार सौ करोनी है तो वैसे ही एक फिल्म सूपरिट हो जाएगी वैसे इसका क्रेज जो है बच्चों से लेकर के बुढ़ों सक है हर बच्चा इसकी फिल् तो मख़ूद है अब ये देखना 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 होगा कि राके सोसंग की क्रिस फोर और क्रिस फाइड बॉक्स आफिस पर क्या बाहु बली और जंगल का रिकार्ड तोड़ देगी या नगी आज के लिए बस इतना है आप हमें कमिट करके बताएए कि आप इन दोनों फिल् क्या अजे देवगन से टककर लेने को तयार है रुतिक रोशन और कैसे डर गया मार्वल्स क्रिश फोर से नमस्कार दोस्तो मैं हूँ गरिमा सेंग और आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे चैनल बॉलिग्राद स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में दोस्तो कोई मिल गया क्रिश, क्रिश 3 और अब क्रिश 4 क्रिश हमारे इंडिया का बॉलिवुड का एक ऐसा सूपर हीरो है जिसे राकेश रोशन ने इजाद किया और जिसके तुलना हॉलिवुड के सूपर हीरो यानि की सूपर मैन और स्पाइडर मैन से की जाती है रिलीज हुई तो फैंस की खुशी और एक्साइटमेंट का कोई ठिकाना ही नहीं रहा क्रिश 3 से जैसे फैंस सर्प्राइस हो गए तो फैंस की आशा या कहें कि ख्वाईश थी कि क्रिश 3 के बाद इसका भी सीक्वल बनाया जाए तो आपको बता दे कि फैंस की ख्वाईश को ट्वीच करते हुए कहा कि 2020 में क्रिसमस पर क्रिश 4 को रिलीज किया जाएगा राकेश रोशन फिलहाल फिल्म की स्क्रिप्ट पर काम कर रहे हैं और जल्द ही इसकी शूटिंग भी शुरू की जाएगी और खबर है कि फिल्म में रितिक रोशन, हीरो और विलन दोनों की ही भूमी का निभातें नजर आएंगे वैसे दोस्तों दिसम्बर के महीने में हॉलिवुड की दो फिल्में रिलीज होंगी 27 दिसम्बर को अवतार 2 और 25 दिसम्बर को शेर लोग हॉल्म 3 और ये भी अनुमान लगाया जा रहा है कि दिसम्बर में ही मार्वल्स की ब्लैक वीड सेक्षन पर कुछ खास असर ना पड़े वैसे बात करें बॉलीवुड की तो 25 दिसम्बर 2020 को ही अजयर देवगन स्टारर फिल्म जिसका टाइटल अभी डिसाइड नहीं हुआ है और उसे डैरेक्ट करेंगे सोनो के टीटू की स्वीटी के डैरेक्टर यानि की लवरंजन त करते हैं तो वह भी आप मुझे कॉमेंट सेक्षन में कॉमेंट करके बता सकते हैं और साथ ही साथ हमारी वीडियो को ठेज सारा लाइक और शेयर करना ना भूलें और देखते रहिए हमारा चैनल बॉलीग्राद स्टूडियो क्या हॉलिगुट के साथ कॉलाबरेशन में बनेगी क्रिश फोर्ड क्या क्रिश फोर्ड में विलम का खात्मा करने के लिए क्रिश को लेना पड़ेगा वंडर वूमिन का साहरा नमस्कार दोस्तों मैं गरिमा सिंग और आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे चैनल बॉलीग्राद स्टोडियोज की एक और नई वीडियो में कोई मिल गया ग्रिश, ग्रिश 3 और अब ग्रिश 4 जहां दोस्तों आपने सही सुना रितिक रोशन के पिता और ग्रिश फ्रेंचाइजी के डिरेक्टर ऐलान कर चुके हैं कि 2020 में क्रिसमस पर ग्रिश 4 ज़रूर रिलीज होगी खबरे हैं कि फिल्म में रितिक रोशन, सूपर हीरो और विलन दोनों का ही रोल निबाते नज़र आएंगे सूतरो के अनुसार फिल्म में नवाजदीन सिद्धिकी को भी कास्ट किया गया है जहां फिल्म में नवाजदीन सिद्धिकी होंगे तो ये माना जा सकता है कि वो भी फिल्म में विलन के तौर पर ही नज़र आ सकते हैं वैसे दोस्तों नवाजदीन सिद्धिकी की बात करें तो वो जब भी कोई किरदार निभाते हैं तो उसे जीवित कर देते हैं और किक और जीनियस जैसी अन्या फिल्मों में वो विलन की रोल में अपना कमाल तो पहले ही दिखा चुके हैं बस अब ये देखना दिल्चस्थ होगा कि कौन सा रोल निभाते नज़र आएंगे नवाजदीन सिद्धिकी वैसे आज के दोर में बॉलिवुट की तुलना होली वुट से की जा रही है जिस तरह से बॉलिवुट की फिल्मों में टेखनलोजी और VFX का इस्तेमाल किया जा रहा है उससे तो ये साबित होता है कि बॉलिवूड इंडस्ट्री और भारत तेजी से तरक्की की और बढ़ रहा है वहीं अगर बात करे क्रिश 4 की तो जहां प्रियंका चोपरा शायद ही क्रिश 4 में नजर आए तो कितना मज़ेदार हो अगर हॉलिवूड सूपर हिरोई वन्टर वूमेन को फिल्म में क्रिश के साथ रखा जाए भले ही फिल्म का बजट बढ़ जाएगा लेकिन इस हिसाब से एक इंटरनेशनल स्थर पर भी क्रिश को और बॉलिवूड को एक नई पहचाम मिलेगी दोस्तो ऐसा मोना बिल्कुल मुमकिन है क्योंकि जहां हॉलिवूड फिल्मों में बॉलिवूड एक्टर्स काम कर रहे हैं तो आपको बता दे कि स्टुदेंट आफ द इयर टू में विल स्मित नजर आ सकते हैं तो क्रिश 4 में वन्टर वूमेन क्यो नहीं? दोस्तो आपके क्या खैलात है इस बारे में कि क्या क्रिश 4 में वन्टर वूमेन को क्रिश के साथ एक्शन प्लस रॉमांस करते नजर आना चाहिए या नहीं? अपना जवाब मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दे और दोस्तो अगर ऐसा सही में हो जाता है तो फिर तो य फिल्म नेशनल क्या इंटरनेशनल स्तर पर भी सारे रिकॉर्ड्स तो उटी नजर आ सकती हैं तो आज की वीडियो में बस इतना ही हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करना बिलकुल ना भूलें और देखते रहे हमारा चैनल बॉलेगराद स्टूडियो क्रिश फोर को हॉलिवर्ड मुवी की तरह बनाने का प्लैन क्यों है सूपर हीरो वाली फिल्म में सिर्फ रितिक रोशन पर ही क्यों अच्छी लगती है और फिल्म को शुरू होने में देरी क्यों हो गई नमस्कार दोस्तो मैं गरिमा सिंग और आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे चैनल बॉलेगराद स्टूडियो की एक और नई वीडियो में दोस्तो सीक्वलों की बहार में सीक्वलों के सूपर स्कार यानि की रितिक रोशन अपनी क्रिश फ्रैंचाइजी की अपकमिंग फिल्म यानि की क्रिश पोर लेकर आábए हैने कारण बॉलिवुड में क्रिश 4 की चर्चा जोरो पर होने लगी है कुछ समय पहले राकेश रोशन ने घोशना भी की थी कि वो बाहुपली की तरज पर क्रिश 4 और क्रिश 5 की शूटिंग करने वाले है वैसे दोस्तों हाल ही में रुतिक रोशन की सालगिरा भीती है और लोग दोस्तों वहीं अगर सूपर हीरो वाली बात करें तो सूपर हीरो वाली बात सिर्फ और सिर्फ रितिक रोशन में ही देखने को मिलती है क्योंकि उनकी इमेज ग्रीस के गौड जैसी है चाहे वो कदकाठी हो या उनका लुक्स हो अगर आप उनको ध्यान से देखते हो तो उ शायद यही वज़े है कि भारत की जनता उनको सूपर हीरो वाली इमेज में स्विकार कर पाती है बॉलिवुड में बहुत सारे एक्टर है शायद लेकिन उनमें वो बात नहीं जिसकी वज़े से जनता उनको सूपर हीरो वाली इमेज में स्विकार नहीं कर पाती है वैसे द अभीनय के दम पर अपने नए केरेक्टर की अवधारना को हमेशा प्रूफ करते हैं और दोस्तों उनका अपना एक अलग अंदाज है अभीनय करने का मतलब कि उनकी अपनी अलग ही अभीनय शैली है वहीं दोस्तों अगर बात करें फिल्म को शुरू होने में देरी क्यों हो ग लगता है वहीं अगर फिल्म की कहानी की बात करें तो बताया जा रहा है कि इस बात क्रिश 4 और क्रिश 5 की कहानी किसी इंडियन गोड से इंस्पाइड होने वाली है और दोस्तों ये भी माना जा रहा है कि क्रिश 4 की शूटिंग 2020 तक कंप्लीट कर ली जाएगी अब आप को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और देखते रहे हमारा चैनल पॉलीक्राद स्टूडियोज क्रिश 4 की एक्टरिस का हुआ खलासा नमस्कार दोस्तों मैं गरिमा और आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे चैनल बॉलीक्राद स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में दोस्तों इन दिनों बॉलेवुड की कई बड़ी फिल्मों को लेकर जबरदस चरचान है वहीं इसी बीच भारत की सबसे सफल सूपर हीरो फिल्म यानि क्रिश की चोथी सीक्वल क्रिश 4 जबरदस सुर्ख्यों में आ गई है और जिसकी बज़य है इस फिल्म की हिरोईन दोस्तों बीते काफी दिनों से खबरे आ रही थी कि क्रिश 4 की हिरोईन फाइनल हो गई है और ये एक्ट्रिस है क्रिटी सैनन उन्हें कई बार राकेश रोशन की दफ्तर के चकर काटते देखा गया था और जिसके बाद खबरे आई कि वो क्रिश 4 में रोल पाने के लिए का घृशन का हिसा नहीं है जी हाँ नाहीं उन्हें फिल्म के लिए आप्रोच किया गया और नाहीं उन्होंने राकेश रोशन के दफ्तर के चपकर काटे दरसल जिस stiff बिल्डिंग में राकेश रोशन का kunna उसी ब growing ऐ किसी कांद्यों अब क्रिश काम से किय बार जा चुकि है औ तो चलिए दोस्तों इसी बात पर हम आपको बता देते हैं इस मेगा बजट फिल्म से जुड़ी कुछ दिल्चस्प बातें दो पार्ट में बनेगी जिहां फिल्म राकेश रोशन बाहुवली की तरह ही कृष को दो भागों में बनाने की प्लानिंग कर रहे हैं यानि कि कृष और दोनों ही फिल्म में एक साथ बनेंगी कैसे आया आइडिया दोस्तों सूत्रों की माने तो राकेश रोशन को कृष फोर का आइडिया तब आया जब उन्हें उनकी पत्नी ने भगवान गनेश की एक तस्वीर दिखाई जहां भगवान गनेश ने कृष वाली मास्क पहन सूपर हिट फ्रेंचाइजी दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं क्रिश क्रिश 3 दोनों ही फिल्म में सूपर हिट रही है और कमाई के मामले में बॉक्स ओफिस पर धमाका किया है तो लिहाज़ा क्रिश 4 को और भी पड़े इस तर पर बनाने के लिए तेयारी की जा रही पोस्पोन हो सकती है फिल्म जिहां फिल्हाल फिल्म की स्क्रिप्ट पर काम चल रहा है और जिसके बाद प्री प्रोड़क्शन पर काम किया जाएगा और आपको बताना चाहेंगे कि फिल्म में वेफेक्स का काफी इस्तेमाल होने वाला है और लिहाज़ा फिल्म पोस्पोन क्रिश फेंचाइजी के नरदेशक राकेश रोशन का मानना है कि फिलहाल भारत में लोग फीमिल सूपर हिरो की फिल्म नहीं देखेंगे और वो इसलिए क्रिश फोर को हिरोईन के इंदरित फिल्म नहीं बना सकते क्योंकि फैंस को वो पसंद नहीं आएगी रिलीज डेट दोस्तो रितिक रोशन स्टाड़ ये फिल्म 2020 क्रिस्मस पर रिलीज होने वाली है और अभी तक फिल्म के बाकी कास्ट का नाम सामने नहीं आया है लेकिन रिपोर्ट्स की माने तो क्रिश फोर में रितिक के साथ प्रियंका जोपड़ा की जोड़ी दिख सकती है तो दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपका इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी सवाल हो या बॉलिवुड की कोई भी जानकारी से आप रूबरू होना चाहते हैं तो आप मुझे कॉमेंट सेक्षन में कॉमेंट जरूर करें साथ ही वीडियो को लाइक और शेयर करना बिलकुल ना भूले हैं और देखते रहे हमारा चैनल बॉलिग्राद स्टूडियोज क्रिश फोर्ण में विल्लन के रूप में किसको कास्ट किया जा रहा है सूपर हीरो वाली फिल्मों का आइडिया कहां से आता है कौन बनता है इनकी इंस्पिरेशन नमस्कार दोस्तों मैं गरिमा सिंग और आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे चैनल बॉलिग्राद स्टूडियोज की एक और नई वीटियो में दोस्तों क्रिश फ्रेंचाइजी की मच अवेटिड फिल्म क्रिश 4 और 5 का जब से राकेश रोशन ने एलान किया है है ट्रेंड के मुदाविक इस बार क्रिश 4 में विलन के रूप में साउथ के सुपरस्टार को कास्ट किया जा सकता है क्योंकि सल्मान खान की अगर हम फिल्मों को देखे जो ब्लॉंक्बस्टर रही है यानि की वॉंटेड दबंग उनमें हमने विलन के रूप में साउथ के सुपरस्टार को ही देखा है और वैसे भी राकेश रोशन का कॉम्पेटीशन हमेशा ही बॉलिवुड की खान तिकडी से रहा है यानि की आमिर खान शारुक खान और सल्मान खान और इसी के साथ राकेश रोशन हमेशा ही अपने दर्शकों को कुछ बहतर देना चाहते हैं कुछ इंट्रेस्टिंग देना चाहते हैं जिससे की उनका कनेक्शन उनसे बना रहे वही इस बार फिल्म से नवाजुदीन सिद्धिकी का भी नाम जोड़ा जा रहा है क्योंकि नवास में अपने बॉलिवुड करियर में अपनी एक्टिंग के जरी एक अलग ही मुकाम हासिल किया है और किक में उनके द्वारा निभाए गए विलिन की रोल की तारीफे तो लोग आज तक करते हैं लेकिन इन सभी फिल्मों का आइडिया यानि कि सूपर हीरो वाली फिल्मों का आइडिया कहां से आता है कौन बनता है इनकी इंस्पिरेशन तो आज मैं आपको इस वीडियो में ऐसे पांच रियल सूपर हीरो के बारे में बताऊंगी जिनके बारे में जानना आपके लिए बेहत जरूरी है जो बनते हैं इन सूपर हीरो वाले फिल्मों के लिए इंस्पिरेशन तो सबसे पहले जिसकी मैं बात करने वाली हूँ वो है राधा कृष्णन वेलू दोस्तों इन्हें मिस्टर टीत के नाम से भी जाना जाता है और इनके दात ही इनको रियल सूपर हीरो का खिताब दिलाते हैं क्योंकि ये महज अपने दातों की वज़े से एक भारी भरकम ट्रेन को खीच सकते हैं जिसके लिए इनको कही सारे अवार्ड से भी नवाजा गया है इनफेक्ट गिनीज बुक ओफ वर्ल्ड रिकॉर्ड के मताबिक वेलू ने 2008 में 206 टन वजन की ट्रेन को 13 फीट तक ही जा था वही जिस सूपर हीरो के बारे में अब मैं बात करने वाली हूँ वो है माइकल टिलीटो जिनने मिस्टर इटर के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों इनके पेट की मोटाई एक औसत आदमी के पेट की मोटाई से दोगनी है इनकी पाचन शक्ति इतनी अद्बुत है कि ये ग्लास प्लास्टिक तो इस तरह से पचा लेते हैं जैसे कोई आम इंसान प्यास लगने पर पानी पीता है और सिर्फ इतना ही नहीं इसी के साथ अब ये साइकल, एरोप्लेन और टीवी तक पचा लेते हैं जिसकी लोग कलपना भी नहीं कर सकते इस लिस्ट में अब जो अगला नाम है वो है कैलविन रिचर्ड सन का जिनको लॉर्ण विस्पर के नाम से भी जाना जाता है जी हाँ, इनके पास एक ऐसी अद्बुच शक्ती है जिसके जरीए ये जंगलों के खूनकार जानवरों से बातचीत कर सकते हैं यानि की शेर चीता जिनसे आम इंसान दूर रहकर भी इतना जादा डरते हैं ये उनके बेहद करीब जाकर उनसे बातचीत करते हैं और सिर्फ बातचीती नहीं उनके साथ खेलते भी हैं और इस बात पर लोगों को विश्वास तक नहीं होता दोस्तो लोगों के पास आखे होती हैं और आखे होने के बावजूद भी वो अकसर दोगा खा जाते हैं लेकिन रियल जिंदगी में एक ऐसा रियल सूपर हीरो है जिसको The Man Who Can See With Sound के नाम से भी जाना जाता है इनका नाम है Ben Underwood दोस्तो रेटीना कैंसर की वज़े से तीन साल की उम्र में ही इस बच्चे की आखे निकाल ली गई जिसके बाद इस बच्चे ने हार नहीं मानी अपनी इस कमजोरी को अपनी ताकत बना कर एक रियल सूपर हीरो का खिताब हासिल किया आसपास की चीजों की आवाज के जरिये समझने की कोशिश की और इस महारत को हासिल किया और आज ये बच्चा अपनी जिन्दिगी एक आम इंसान की तरह ही जी रहा है वहीं दोस्तों कुमकरन को तो आप सभी जानते होंगे जो केवल सिर्फ और सिर्फ सोने के लिए जाने जाते हैं और in fact हमारे परिवार वाले भी कई बार हमें कहते हैं कि जब हम गहरी नीन में होते हैं कि देखो किस तरह से सो रहा है जैसे कुमकरन की नीन सो रहा हो इसको कोई फर्की नहीं पड़ता कि देश समाज में क्या हो रहा है इसके पास कोई मरा पड़ा रहे, इसको तो बनग भी नहीं लगने वाली आपको बता दू कि रियल जिन्दगी में भी एक ऐसा इंसान है जो 1973 साल से अब तक एक बार भी नहीं सोया जो 64 साल के हैं और वियतनाम शहर में रहते हैं, जिनका नाम है थाई जी दोस्तों ये इंसान साल 1973 से आज तक एक बार भी सोय नहीं है In fact, कई साइंटिस्ट ने इनके उपर रिसर्च भी की कि आखिर इसके पीछे का रीजन क्या है लेकिन कोई भी इस रीजन को पता नहीं कर पाया कि आखिर इनके अंदर ऐसा क्या है जो ये आज तक नहीं सोय और इसके बावजूद भी इनके शरील में उसका कोई बुरा प्रभाव नहीं पड़ा तो दोस्तों ऐसे रियल हीरोस सच में होते हैं जिनकी इंस्पिरेशन लेकर ये फिल्में बनाई जाती हैं जिसमें हमें सूपर हीरो देखने को मिलते हैं वैसे अगर आप किसी ऐसे शक्स को जानते हैं जो रियल में एक रियल सूपर हीरो है तो प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताएं और अगर आप कोई कंटेंट बेस वीडियो मुझे सज़ेस्ट करना चाहते हैं तो वो भी कमेंट करके जरूर बताएं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में उसे जरूर शामिल करेंगे और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और रेड बेल आइकन को दबाना बिलकुल मत भूलिएगा ताकि जल्द से जल्द आपको हमारे चैनल की नई अपडेट्स मिलती रहें और इस वीडियो को भी लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा तब तक के लिए देखते रहें हमारा चैनल बॉलिग्राद स्टूरियोज क्रिश 4 के ट्रेलर में नया क्या देखने को मिलेगा और क्रिश 5 क्या क्रिश सिरीज की आखरी फिल्म होगी नमस्कार दोस्तो मैं गरिमा सिंग और आप सभी का दिल से स्वागत है हमारे चैनल बॉलिग्राद स्टूरियोज की एक और नई वीडियो में दोस्तो निर्माता निर्देशक राकेश रोशन की क्रिश 4 की शूटिंग 2019 में शुरू होनी है काफी दिनों से चल रही इन खबरों के बाद बताया जा रहा है कि फिल्म की स्टार कास्ट में कुछ ट्विस्ट होगा सूत्रों की माने तो नई कहानी के प्लॉट में प्रियंका चोपड़ा के अलावा दो हिरोईनों के लिए जगा बनी है पहले फिल्म में काट्रीना कैफ के होने की भी खबरे थी लेकिन अभी कुछ फाइनल नहीं है सूत्र बताते हैं कि पिछले कुछ समय में राकेश रोशन कहीं नई लड़कियों से मिले है वो किसी फ्रेश चेहरे के साथ एक स्थापिच चेहरे को लेना चाहते हैं इनमें यामी गोतम, भुमी पेढ़ने कर और क्रिती सेनन भी रितिक रोशन की हिरोईन बनने की रेस में शामिल है जानकारों के अनुसार ऐसे में अब रितिक रोशन के सामने अगले साल समच से आ सकती है कि होम प्रोडेक्शन के लिए कब समय निकाले राकेश रोशन उन्हें क्रिश 4 के लिए तयार रहने का निर्देश दे चुके हैं 2019 में वो किसी भी दिन शूटिंग शुरू करने की गोशना कर सकते हैं इस बात को कोई नहीं जुटला सकता कि पहला मुकमल इंडियन सूपर हीरो लाने वाले कोई थे तो राकेश रोशन उन्होंने 2003 में कोई मिल गया से ये शुरुवात की थी बाद में इनकी दो सीक्वल फिल्में क्रिश और क्रिश 3 आई सबसे पहली फिल्म रोहित नाम के लड़की की कहानी थी जो उम्र में बड़ा हो जाता है लेकिन उसका दिमाग बच्चे जैसा ही रहता है और इस वज़े से उसे सब सताते हैं लेकिन एक दिन एक एलियन धर्ती पर आता है जादू वो जादू रोहित को असीम शक्तियां दे कर जाता है दूसरी और तीसरी फिल्म रोहित के बेटे के बारे में होती है च्योंकि रोहित की मा क्रिशन की भग्ध होती है और रोहित को शक्तियां देने वाले एलियन जादू का रंग भी नीला होता है इसलिए उसका नाम रखा जाता है क्रिशना अपने पिता की तरह उसमें भी असीन शक्तियां होती है और जब वो मास्क पहन कर लोगों की मदद करने उतरता है तो कहलाता है क्रिश इसी क्रिश सिरीज में ताजी हलचल हो रही है डिरेक्टर राकेश रोशन ने घोशना कर दी है कि वो एक साथ दो फिल्में बनाने जा रहे हैं क्रिश 4 और क्रिश 5 तो आपको बताते हैं कि इन दोनों फिल्मों में हमें क्या देखने को मिलने वाला है दोस्तो नवाजुदिन सिर्दी की भी इन फिल्मों में दिख सकते हैं कुछ रिपोर्ट्स में ऐसा कहा गया है अगर उनकी कास्टिंग फाइनल है तो अभी तै नहीं कि किस रोल में वो दिखेंगे चुकि सल्मान खान की किक में वो विलन बने थे तो लगाने वाले कयास लगाएंगे कि विलन के रोल में ही नवाजुदिन सिर्दी की इस फिल्म में भी नज़र आएंगे लेकिन अभी पुष्टी नहीं हुई है राकेश रोशन इन दोनों ही फिल्मों को एक साथ बनाएंगे जैसे अनुरा कश्यप ने गैंक्स ओफ वौसेपुर बनाई और दो पार्ट में रिलीस की डायरेक्टर, राइटर, राकेश रोशन अपनी दोनों कृश फिल्मों के साथ कुछ ऐसा ही करना चाहेंगे इन फिल्मों में सूपर हीरो के रूप में दिखने जा रहे रितिक रोशन के कॉस्ट्यूम डिजाइनर और स्टाइलिस्ट गैविन मिगन हो सकते हैं इन्होंने ही कृश थ्री में कंगना के किरदार काया के कपडे डिजाइन किये थे जो रबर लेटेक्स से बनाए गए थे इन दोनों फिल्मों के स्टन्ट और स्पेशल एफेक्ट्स के लिए इंटरनेशनल क्रू बुला जाएंगे देखना होगा कि राकेश किन हॉलिवुड फिल्मों के क्रू लेते हैं क्योंकि कृश थ्री के विएफेक्स तो उन्होंने शारुख खान की कंपनी रेड चिली से बनवाए थे बताया जाता है कि अगली दोनों फिल्मों में एक नई एक्ट्रेस की एंटरी होगी इससे पहले क्रिश सिरीज की फिल्मों में प्रिती जिंटा और प्रियंका चोपड़ा जैसी फीमेल लीड रही है अब की कहानी क्रिश के बेटे से शुरू होगी तो उसके लिए किसी नई हिरोईन को लिया जाएगा चुकि दो फिल्में एक साथ बन रही है तो सिरीज की बाकी फिल्मों के उलट कहीं नए चेहरे इसमें नजर आएंगे क्रिश फोर की रिलीज डेट की गोशना राकेश रोशन ने कर दी है वो 2020 की क्रिसमस पर इसे रिलीज करने का टार्गेट लेकर चल रहे है लेकिन ये डिपेंड करेगा कि तब किसी और सूपरस्टार की फिल्म तो रिलीज नहीं होगी या ये कि क्या तब तक उनकी फिल्म बन जाएगी अभी दोनों फिल्मों की स्क्रिप्ट लिखी जा रही है सिरीज की पिछली फिल्मों की राइटिंग टीम में हनी इरानी, रॉबिन बट, राकेश रोशन, सचिद भॉमिक, संजे मासूम, आकरश खुराना जैसे लोग रहे हैं लेकिन इस बार स्टोरी, स्क्रीन प्ले और डायलोग्स किसके होंगे ये अभी पता नहीं चला है लेकिन आप फिल्म को लेकर कितना एक्साइटेर हैं नीचे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजेगा और देखते रहे हमारा चैनल बॉलिग रादिस टूर